नमस्कार, मैं कानराज पूनिया, सहायक आचार्य राजनीतिक विज्ञान का हूँ और आज आपसे एक बहुत ही महत्वपूर्ण मामले पर बात करने आया हूँ। मेरे ख्याल से ये मेरी पहली क्लास है आपके लिए। और प्यारे विद्यार्थियों, मेरा ये मानना है कि कोई भी आप टॉपिक पढ़ें, कहीं भी पढ़ें, किसी से भी पढ़ें, आपका पढ़ने का तरीका अवधारणात्मक होना चाहिए, कॉन्सेप्ट बेस्ड होना चाहिए। यदि आप कॉन्सेप्ट पर आधारित नहीं पढ़ते हैं, यदि आपको कॉन्सेप्ट की जानकारी नहीं है, किसी भी मामले या मुद्दे पर आप विचार कर रहे हैं या पढ़ रहे हैं, ना तो आप उसका बैकग्राउंड का पता होना बहुत जरूरी है, उसके साथ उस पर सोसाइटी की मोरालिटी क्या है, सोसाइटी क्या सोचती है वो होना जरूरी है। दूसरी बात, प्रैक्टिकली जो सिस्टम है वो काम कैसे कर रहा है ये पता होना जरूरी है। सामान्यतः मैंने स्टूडेंट्स को ये देखा है कि वो केवल और केवल फैक्ट पढ़ते हैं और फैक्ट को नॉलेज समझकर अपने आप को मेमोरी कार्ड बना देते हैं। मैं मानता हूं हम इंसान हैं और इंसान कभी भी मशीन नहीं हो सकता, और यदि वो कभी मशीन नहीं हो सकता तो मैं ये मानता हूं कि उसके पास रटने की कैपेसिटी होती ही नहीं है, वो रट ही नहीं सकता। और यदि कोई रट रहा है तो मैं ये मानता हूं अपने साथ ही अन्याय कर रहा होगा। इसलिए हम कई बार देखते हैं कि कंपटीशन एग्जाम के अंदर कई विद्यार्थी वो सफल हो जाते हैं जो कम समय तक पढ़ते हैं वो भी, और कई बार आपने देखा होगा बहुत रात और दिन बैठे-बैठे किताबें लिए हुए पढ़ते रहते हैं, फिर भी सिलेक्शन नहीं होता। इसका कारण होता है एक केवल पढ़ रहा है और एक को यह पता है कि मुझे क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। मैं आपसे जिस मुद्दे पर बात करना चाहता हूं वो बातें अलग हैं, हम बीच-बीच में जहां भी जब बात होगी तो करेंगे, पर आज हम सीधे टॉपिक पर आते हैं। और आपने एक नाम सुना होगा सिमोन डी बुआ का। सिमोन डी बुआ एक नारीवादी महिला अधिकारों को लेकर काम करने वाली फ्रांसीसी विचारक थी, जिन्होंने 1949 के अंदर एक किताब लिखी थी जिसका नाम था सेकंड सेक्स।
बहुत चर्चित किताब रही और उस दी सेकंड सेक्स किताब का एक भारतीय हिंदी के बहुत अच्छे जानकार डॉक्टर प्रभा खेतान का नाम आपने सुना होगा और डॉक्टर प्रभा खेतान ने उसे ट्रांसलेट किया और उस किताब का नाम दिया स्त्री उपेक्षिता। ये दी सेकंड सेक्स का केवल और केवल हिंदी ट्रांसलेशन है और कुछ भी नहीं है। उसके अंदर एक वाक्य आता है कि woman is not made, not born, but made by society. कभी आपने विचार किया है कि औरत पैदा नहीं होती, औरत बनाई जाती है समाज द्वारा? इसका मतलब क्या है? कभी आपके दिमाग में यह विचार आया है कि हम ये शब्द यूज करते हैं female and woman, male and man, इसमें क्या फर्क है? मैं आपको बता दूं, मेल और फीमेल, कौन मेल है एंड फीमेल सेक्स, किसी के हाथ की बात नहीं है कौन मेल होगा कौन फीमेल होगा। प्रकृति ने जिसको जैसा बनाया है, खुदा ने जिसको जैसा घड़ा है, जैसा गढ़ा है, जैसा आकार दिया है, या तो वो मेल के रूप में है या फीमेल के रूप में है। और यदि भगवान की मर्जी ही कुछ और थी, थर्ड जेंडर भी हो गया। जनरली जेंडर दो हैं, थर्ड जेंडर भी हैं, क्योंकि आप कई बार ये विचार आ जाता है कि ये थर्ड जेंडर भी तो होता है ना, तो वो मर्जी भगवान की थी कि किसी को यदि मान लीजिए इस धरती पर सजा देनी थी तो दी होगी, क्योंकि वो that is no power but of God, उससे बढ़कर कोई, अ, पावर नहीं है। दूसरा होता है विद्यार्थियों मैन एंड वुमेन।
This is gender. आप कहोगे जिसे आप जेंडर कह रहे हैं <clears throat> या जिसे आप सेक्स कह रहे हैं, क्या फर्क है? मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, it's completely natural, it's completely social. कोई आदमी, कोई औरत मेड बाय सोसाइटी, कोई मेल, कोई फीमेल मेड बाय गॉड। सोचिए, आप कहोगे इससे क्या मतलब है? इससे मतलब यह है <clears throat> कि हमारी सोसाइटी के अंदर बहुत कुछ ऐसा होता है, बहुत कुछ रीति रिवाज, बहुत सारे परंपराएं, बहुत सारी रूढ़ियां, बहुत सारे कस्टम्स काम करते हैं और हम उसको अनुसार अपने आप को नैतिक या अनैतिक समझते हैं। हम ये कहते हैं ये ठीक है, हम कहते हैं ये गलत है। और आपको अच्छी तरीके से ध्यान रखना चाहिए, जो चीज कानूनी हो, जो बात विधिक हो, वो जरूरी नहीं है नैतिक होगी, और जो चीज कानून अनैतिक है वो जरूरी नहीं है कि कानूनी नहीं है। कानूनी होना, नैतिक होना, सही होना, गलत होना, ये अपने आप में अलग बातें हैं। जब आप किसी बात को कानूनी परिप्रेक्ष्य में कस रहे हैं या कानून की कसौटी पर कस रहे हैं, तो यह जरूरी नहीं है कि आप नैतिक बात कर रहे हैं। जैसे इंटरकास्ट करना अपने आप में अलग हो सकता है, लिव एंड रिलेशनशिप अलग मामला हो सकता है, अलग सोच हो सकती है, समाज उसके ऊपर अपना अलग मत रखता होगा, हम लोग उस पर अपना अलग मत रखते होंगे और कानून उस पर अपना एक मत रखता होगा। और हमें आपको पता है रूल ऑफ लॉ के अंदर लॉ के हिसाब से अपने आप को चलना होता है। हाँ, हम लॉ का उल्लंघन नहीं कर सकते, हमारे रीति रिवाज, हमारी परंपराएं भी लॉ है, हम उसके हिसाब से भी चलते हैं, परंतु वो जो रीति रिवाज और परंपराएं हैं वो किसी भी किसी भी पर्सन के राइट्स का, नेचुरल राइट्स का, लीगल राइट्स का उल्लंघन नहीं करना चाहिए।
बच्ची पैदा होती है, बच्ची पैदा होने के बाद में सोसाइटी उसके प्रति अपने कुछ सोच उस पर थोप देती है। बेटी है कान से दबाएगी, बेटी है लंबे बाल रखने चाहिए, बेटी है ये सर्विस करनी चाहिए, ये नहीं करनी चाहिए, बेटी है रात को बाहर नहीं जाए, बेटी पैरों के अंदर बेड़ियां पहने, जो आप बेड़िया क्या कहूं उसको, बेड़िया तो नहीं कह सकता मैं, वो जिसको आप कहते हैं <clears throat> कड़ी बेड़ियां, बेड़ियां ही बोलते हैं उसको, गांव में तो बेड़ियां बोलते हैं। कड़ी होती है और कड़ियां के साथ बेड़ियां होती है, कड़ी और बड़ी बड़ा आकार की जो होती है उसको बेड़ी बोलते हैं। कहते भी हैं लोग, कहते भी थे, आजकल तो कम कर दिया, आपको अच्छी तरीके से पता है कि हम धीरे धीरे परिवर्तन आता है और ये गतिशील प्रक्रिया है, चाहे लॉ हो, चाहे समाज हो, चाहे व्यक्ति हो, वो टाइम के साथ बदलता रहता है। और हम कल थे वो आज नहीं है, और जो आज हैं वो कल नहीं होंगे। इसमें कोई हमें शक नहीं होना चाहिए और स्वीकार्य भी होना चाहिए, क्योंकि ये हमारे हाथ की बात नहीं है। मैं आपसे कहना यह चाह रहा हूं कि बच्चे के प्रति यह सोच कि वो रात को बाहर नहीं रहे, अकेली बाहर नहीं जाए, अकेली नहीं रहे, टाइम पे शादी हो जाए, उसको ये काम नहीं करना चाहिए, उसको ये काम करना चाहिए। विद्यार्थियों, ये सब क्या है? <clears throat> ये सब विचार आपके दिमाग में कहां से आते हैं? ये सोसाइटी से आते हैं। ये एक सामाजिकरण की प्रक्रिया का एक पार्ट है जो आपके अंदर ऑटोमेटिकली समाज से सीखते हैं आप, और वो धीरे धीरे वो महिला भी ये समझने लग जाती है कि मेरी भलाई ही इसमें है, मुझे भी ऐसा रहना चाहिए, यही मेरे लिए ठीक है। और वो जब भी बात करती है तो वो कहती है मैं बेटी हूं, मेरे को मेरे दायरे में रहना चाहिए। ये समाज केवल और केवल बेटियों के लिए दायरा बनाए और बेटों के लिए नहीं बनाए, तो आप समझ लीजिए कि ये भगवान ने फर्क नहीं किया, ये फर्क हमने किया। और मेल और फीमेल बनाना तो भगवान के हाथ की बात थी, मगर फीमेल को हमने क्या बना दिया? औरत बना दिया। मैं कह रहा हूं स्त्री पैदा होती है, औरत बनाई जाती है। मेरा कहने का मतलब यह है, स्त्री पैदा होती है और औरत बनाई जाती है। जब औरत बनाई जाती है तो औरत के ऊपर कुछ न कुछ इस प्रकार का दोगला व्यवहार होता है। ऐसा ही एक मामला जो औरत के प्रति समाज की सोच, औरत की समाज के प्रति कर्तव्यनिष्ठा, औरत का अपने आप समाज से आगे, अपने वक्त से आगे बढ़कर अपनी उत्तरदायित्व की भूमिका को निभाने का काम करने वाली एक महिला, नाम आपने सुना होगा, महिला बाल विकास विभाग के अंदर यानी आंगनबाड़ी के अंदर काम करने वाली एक साथीन जो 1985 से नौकरी कर रही थी, भटेरी जयपुर की रहने वाली, भटेरी बस्सी के पास में पड़ता है, भटेरी की रहने वाली एक कुम्हार जाति की महिला, नाम था भंवरी देवी। पति का नाम मोहनलाल था, दो लड़के और दो लड़कियां थी। और विद्यार्थियों, आसपास में गुर्जर बाहुल्य क्षेत्र था, बस्सी के प्रधान गुर्जर जाति के थे। रामकरण गुर्जर के घर में शादी का कार्यक्रम था और अपनी बेटी जो केवल और केवल 9 महीने की थी और उस बेटी की शादी करवा रहा था। भंवरी देवी को लगा मेरे मां बाप ने मेरे साथ जो किया वो वक्त का तकाजा था या समाज समझ नहीं पाया होगा। मैं समाज के एक अनिवार्य हिस्सा हूं। राजस्थान सरकार और सेंट्रल गवर्नमेंट उस समय बहुत बड़े बड़े प्लान निकाल रही थी, परिवार नियोजन को लेकर, बाल विवाह को रोकने को लेकर काम कर रही थी, महिलाओं के प्रति सुरक्षा को लेकर। आपको जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि इंडियन पेनल कोड के अंदर 304 बी जो जोड़ा गया, आगे बात करूंगा कभी, वो राजीव गांधी ने 1986 में जोड़ा था। इस प्रकार के महिलाओं को लेकर बहुत कुछ हो रहा था समाज के अंदर। और उसी दौरान विद्यार्थियों, जब उस बाल विवाह को रोकने को लेकर भंवरी देवी ने आवाज उठाई, पुलिस को रिपोर्ट की, पुलिस का एक कांस्टेबल आता है, मिठाई खाता है और कहता है मरने दो, रोने वाले रोते रहेंगे, कानून तो हमारे हाथ में है, हम जैसा करेंगे वैसा होगा। शादी हो जाती है, मगर गुर्जर समाज का वो परिवार भंवरी देवी का दुश्मन बन जाता है। आखातीज के बाद वो अपना काम करना शुरू करता है। 22 सितंबर 1992 पांच गुर्जर लोग, जिसमें गांव का प्रधान भी शामिल था, वो वहां पहुंचते हैं। भंवरी देवी और उसका पति मोहनलाल खेत में काम कर रहे थे। भंवरी देवी को पकड़ते हैं, मोहनलाल के हाथ पैर बांध देते हैं और भंवरी देवी के, मोहनलाल के सामने भंवरी देवी के साथ कुकृत्य किया जाता है, सामूहिक बलात्कार किया जाता है। दोष केवल इतना था कि समय से आगे कदम रखना कितना खतरनाक है और जिस समाज के अंदर प्रभाव हो जिन जाति का, उसके विरुद्ध बोलना और भी कितना खतरनाक हो सकता है। भंवरी देवी के साथ रेप होता है, भंवरी देवी थाने जाती है, रिपोर्ट दर्ज नहीं होती है, मेडिकल जांच के लिए जाती है, वहां का डॉक्टर यह कहते हुए मना कर देता है कि फीमेल डॉक्टर नहीं है। मजिस्ट्रेट के कोर्ट में अपनी याचिका डालने के लिए जाती है, मजिस्ट्रेट का टाइम कोर्ट का पूरा हो जाता है और विद्यार्थियों, वहां का एक एमएलए जो बीजेपी से रिलेटेड था, कहने का नहीं चाहता मीणा जाति का, वो अपना प्रभाव दिखाने में लगा हुआ है। आज भी ये लोग करते हैं। वक्त के बाद मैं आपको कहना चाह रहा हूं, दो दिन बाद मेडिकल होता है, मुकदमा दर्ज होता है, सेशन कोर्ट में सुनवाई होती है, पुलिस मामला दर्ज कर रही होती है, वो केवल और केवल सेक्सुअल हैरेसमेंट का, ना कि रेप का। कोर्ट के अंदर बयानबाजी होती है और सेशन कोर्ट जज के सामने ये बयान रखे जाते हैं, क्या कोई साचा और भतीजा एक साथ एक महिला के साथ बलात्कार कर सकते हैं? क्या किसी महिला पत्नी के साथ बलात्कार हो रहा हो और पति चुपचाप देखता रहता है? क्या कोई अगड़ी जाति का आदमी पिछड़ी जाति के आदमी से, महिला से बलात्कार कर सकता है? क्या कोई सत्तर अस्सी साल का आदमी, साठ सत्तर साल का आदमी बलात्कार कर सकता है? और जज साहब इस बात को सुन रहे होते हैं और विद्यार्थियों डिसीजन देते हैं, साक्ष्यों के आधार पर यह निर्णय किया जाता है कि मामला झूठा है, सब के सब बरी हो जाते हैं। और राजस्थान कि मीडिया अपनी एक भूमिका में आता है। आजकल तो ये भूला हुआ ही लग रहा है। और मीडिया की भूमिका के बाद यह मामला स्टेट गवर्नमेंट हाई कोर्ट में ले जाती है। हाई कोर्ट के उस समय चीफ जस्टिस हुआ करते हैं एन एम टिबरेवाल। जमानत याचिका स्वीकार करने से मना कर देते हैं। समय के साथ विद्यार्थी और जज बदलते रहते हैं और वक्त के साथ सुनवाई होते हुए मैं आपको जानकारी के लिए बताना चाहता हूं, नवंबर 1995 के अंदर हाईकोर्ट केवल और केवल आरोपियों को 9 महीने की सजा देती है। आप कहोगे ये कहानी क्यों सुना रहे हो? मैं ये बात इसलिए कर रहा हूं विद्यार्थियों, क्योंकि इस घटना, इस भंवरी देवी प्रकरण ने एक नया मोड़ दिया। पुलिस इन्वेस्टिगेशन के अंदर जो साक्ष्य थे, कपड़े थे, वो बदल चुकी थी। इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी सामने आया नहीं था। मामला केवल और केवल सामान्य लड़ाई झगड़े और बोलचाल का बना दिया गया। भंवरी देवी को समाज से बाहर कर दिया गया। पीवी नरसिंहा राव द्वारा दी गई पच्चीस हजार की सहायता समाज ने लड्डू खा लिए, क्योंकि वापस समाज में आना था। अभी अशोक गहलोत साहब ने पिछली जो 2002 के अंदर उनको एक फैमिली, एक घर भी, आवास भी दिया है, जमीन भी दी है और कुछ पैसे भी दिए हैं, जरूर हेल्प हुई। आजकल तो भंवरी देवी के बच्चे भी सर्विस करते हैं, उसकी एक बेटी है जो टीचर लगी हुई है इंग्लिश की। मतलब मेरा कहने का मतलब अब वो फैमिली भले ही, मगर एक संघर्ष देखिए, वो तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं। बीजिंग के अंदर जब सम्मेलन हुआ था, महिलाओं को लेकर चतुर्थ सम्मेलन था, उसमें हिंदुस्तान की भंवरी देवी जो राजस्थान की नहीं रही उस समय, उस समय हिंदुस्तान की भंवरी देवी बन गई थी, वो हिंदुस्तान की भंवरी देवी बीजिंग गई थी। तो वो बात अलग है, टाइम की बात है, मैं ये कह रहा हूं वक्त की बात है। Time and space is important. अब देखिए विद्यार्थियों, जब ये सब कुछ चल रहा था उस दौरान की मैं आपसे एक बात करूं, जयपुर के अंदर और आसपास के क्षेत्र में एक काम करने वाला एनजीओ जिसका नाम था विशाखा, इस प्रकरण को एक एनजीओ, नाम था विशाखा, ये एक एनजीओ है, खासतौर से महिला अधिकारों को लेकर और अन्य मामलों को लेकर ये काम करता रहता है जयपुर के अंदर। इनके कार्यकर्ताओं ने ये सवाल उठाया कि जब किसी महिला को, जो वास्तव में भंवरी देवी जो थी एक सरकारी सर्विस करने वाली व्यक्ति थी, एक गवर्नमेंट, एक पब्लिक वर्क प्लेस पे काम करने वाली एक महिला थी, वहां काम कर रही थी, और इस महिला के साथ में जो कुछ हुआ उससे सुरक्षा देने का काम किसका है? यदि वर्किंग पैलेस पे काम करती है तो सीधी सी बात है, इस पैलेस पर जो सर्विस प्रोवाइडर है, जो नियोक्ता है, नियोक्ता कौन है? स्टेट गवर्नमेंट। जो नियोक्ता है उसका यह ड्यूटी नहीं बनती है कि उस महिला को सुरक्षा प्रदान करे, उसके साथ में इस प्रकार का व्यवहार नहीं हो। यह सवाल विद्यार्थियों सुप्रीम कोर्ट के अंदर विशाखा एनजीओ ने उठाया। विशाखा के साथ बहुत सारे एनजीओ थे, विशाखा नाम चर्चा में रह गया इसलिए विशाखा रहा। और मामला था वर्किंग पैलेस पर महिलाओं की स्थिति और महिलाओं की सुरक्षा का मामला उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में उठाया और कहा, क्या किसी महिला के साथ उसके कार्यस्थल पर यदि उसके साथ कोई उत्पीड़न होता है, कोई सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है, उसके लिए रेस्पॉन्सिबल जो अथॉरिटी है उसकी क्या ड्यूटी होनी चाहिए, उनकी क्या भूमिका होनी चाहिए, चाहे वो वर्किंग पैलेस प्राइवेट है या गवर्नमेंट है, इससे फर्क नहीं पड़ता। क्या भंवरी देवी एक महिला का इक्वलिटी का राइट नहीं है? क्या एक महिला का स्वतंत्रता पूर्वक कार्य करने का अधिकार नहीं है? वृत्ति, उपजीविका और कारोबार की स्वतंत्रता प्रत्येक नागरिक का अधिकार है, क्या नहीं है? क्या किसी व्यक्ति का मानवीय गरिमा के साथ जीने का हक नहीं है, ह्यूमन डिग्निटी के साथ जीने का हक नहीं है। और यदि है तो इसको क्यों नहीं मिला? क्या इस महिला के आर्टिकल 14 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के के जो पार्ट तीन है, जो पार्ट तीन है उसके सेक्शन फोर, जो सेक्शन 19 और जो सेक्शन मतलब आर्टिकल है ना बेटा, जनरली सेक्शन लॉज में बोला जाता है, और मैं आगे बात भी करूँगा इस मामले पर भी, मगर यहां मैंने बोल दिया इसका मतलब ये है आर्टिकल 21 का उल्लंघन नहीं है। देखिए विद्यार्थियों, मामला फंडामेंटल राइट का बनाया विशाखा ने, मैं कहना यह चाह रहा हूं, मामला बनाया महिला की स्वतंत्रता, समानता और मानवीय गरिमा से जीने का मामला बनाया आर्टिकल 14, 19 और 71 का। और यह आप जानते हैं गोल्डन ट्रायंगल कहलाता है, यह अधिकारों का त्रिकोण कहलाता है, त्रिकोण। आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 ये महत्वपूर्ण आर्टिकल माने जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर सुनवाई शुरू की और जिस केस के नाम से इस पर सुनवाई शुरू की उसका नाम था विशाखा एंड अदर्स वर्सेज राजस्थान सरकार 1997 का डिसीजन है। इस मामले पर सुनवाई शुरू की और विद्यार्थियों उस समय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हुआ करते थे जेएस वर्मा। जेएस वर्मा का नाम आपने बहुत अच्छी तरीके से सुना है। महिलाओं के प्रति वो कितने संवेदनशील थे। मैं कभी आपसे बात करूँगा, जब दिल्ली के अंदर निर्भया कांड हुआ था 16 दिसंबर 2012 को, जो झकझोर कर मानवीय समाज को रख देने वाली जो घटना थी, जब उसकी मैं आपसे बात करूँगा। उसके बाद दिसंबर के अंदर एक कमेटी का गठन किया गया था और उस कमेटी के अंदर जो तीन सदस्य थे, गोपाल सुब्रमण्यम, लीला सेठ और इस कमेटी का जो मुखिया बनाया गया था हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस जेएस वर्मा। उस समय जब भंवरी देवी प्रकरण का डिसीजन दे रहे थे, मैं कहना यह चाह रहा हूं, इस विशाखा मामले का जो एनजीओ ने उठाया था सुप्रीम कोर्ट में, उस पर जब सुप्रीम कोर्ट डिसीजन कर रहा था, उस समय इस मामले की बेंच का मुखिया था, तीन जजों की बेंच के मुखिया थे, नाम था विद्यार्थियों जयेश वर्मा। तीन जज थे इसके अंदर। और इस मामले में सुनवाई में सर्वोच्च न्यायालय ने जो कहा वो बात आप सुनोगे तो आपको लगेगा वास्तव में यह तो आज भी नहीं हो रहा है, कानून बनने के बाद भी नहीं हो रहा है।
अब मामला क्या है, थोड़ा सा समझ लें, थोड़ा सा बैकग्राउंड, बैकग्राउंड आपको समझ में आ गया। बैकग्राउंड मेरा कहने का मतलब है वर्क पैलेस पर जो महिलाएँ काम कर रही है उस महिलाओं के साथ में बिहेव कैसा होना चाहिए और क्या होता है, यह सवाल उठाया जा रहा है वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर। बात यह है, ये मामला यह है, आप समझ रहे हैं तो मेरे ख्याल से यह मामला है। अब देखिए क्या हुआ, मामला कोर्ट में गया, मामला बनाया गया फंडामेंटल राइट का। किसका बनाया गया? भाग तीन से कनेक्ट किया गया। पिटीशन जो डाली गई उस पिटीशन के अंदर, याचिका के अंदर 14, 19 का मैं एक का जी कह दूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मगर मेरे ख्याल से यहां कोई ज्यादा इतना, अ, अंदर जाने की जरूरत है। मैं आपसे जब भी इस, अ, सेक्शंस की बात करूँगा, इस आर्टिकल्स की बात करूँगा, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूँगा और इनसे रिलेटेड लॉज की बात करूँगा तो बहुत अच्छी तरीके से आपको इन मुद्दों पर बात करूँगा। मगर हम इतना जरूर जानते हैं और जानना चाहिए, जब हम पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ये तो है ही हमारे पास सेक्शन आर्टिकल 21 का मामला उठाया कॉन्स्टिट्यूशन के। सुप्रीम कोर्ट के उस समय उठाया, इसको किस नाम से जानते हैं तो मैं लिख देता हूँ, इसको कहते हैं Vishakha and others versus government, government of, ऐसे उन्होंने इस मामले के अंदर मैं आपको बता देता हूँ, पक्ष सरकार पूरी को बनाया था, भले ही वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, भले स्टेट गवर्नमेंट हो, कोई हो, उस पूरा मामले को बनाया था, मगर इसको इस नाम से जानते हैं। इस मामले पर विचार करते हुए सुप्रीम कोर्ट के कितने जज बैठे? एक बेंच बैठाई गई, कितने जजों, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच नहीं थी ये, ये ओनली थ्री जजेस बेंच थी। कितने जजेस की बेंच थी? थ्री जजेस बेंच थी। और इस बेंच के अंदर विद्यार्थियों मुखिया बनाए गए, वो बनाए गए जेएस वर्मा का नाम आपने बहुत अच्छी तरीके से सुना होगा, दूसरी सुजाता मनोहर का नाम आपने सुना होगा, और तीसरा बीएन कृपाल का नाम आपने सुना है। तो ये तीन सदस्य कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच नहीं। विचार इस मामले पर कर रही है कि कार्यस्थलों पर महिलाओं के साथ में जो उत्पीड़न होता है वो कैसे रोका जा सकता है। ये कोई, मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, ये कोई इस प्रकार का मैटर नहीं था कि उसकी अपील हुई थी। ये केवल और केवल मैं आपको जानकारी के लिए बताऊं, एक पीआईएल थी, ये डाली गई थी। टेक्निकली मैं थोड़ा सा मैच्योर नहीं हूं, इसलिए यदि कहीं आपको लगता है कि बोर्ड ऊपर नीचे हो जाता है तो ये तो वक्त ही ठीक करवाएगा, अनुभव जो मेरा होगा, एक्सपीरियंस होगा, वो ही ठीक करवाएगा। ये पहली क्लास है तो ऐसा होना ही है। अब ये जो जिस रूप में आया था वो एक पीआईएल था। पीआईएल का मतलब होता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। अच्छी तरीके से ध्यान रखें, इसको कहते हैं लोक हित याचिका, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, लोक हित याचिका के नाम से जानते हैं जिसको। What is this? ये क्या होता है लोकहित याचिका? किसे कहते हैं लोकहित याचिका? एक मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट मामला आपसे बताना चाहता हूं, थोड़ा सा आप यहां ध्यान रखना। मैं बीच में इस मामले से थोड़ा सा ट्रैक से उतर रहा हूं और जहां भी मैं मामले से हटकर बात करूंगा आपसे कह दूंगा कि यहां थोड़ी सी हटके बात है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें राइट देता है, भाग तीन हमें यह अधिकार देता है कि यदि किसी व्यक्ति के अधिकारों का हनन होता है तो वह 226 के तहत सीधे हाईकोर्ट जा सकता है और फंडामेंटल राइट का जो हमारा आर्टिकल 32 है वो हमें सीधे सुप्रीम कोर्ट में जाने की अधिकार देता है। ये राइट है हमारा। 22 टू सिक्स में जाना हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है। 226 में हाईकोर्ट जाना हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है, जबकि आर्टिकल 32 जो है वो एक फंडामेंटल राइट है। आपके यदि मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो सुप्रीम कोर्ट जाना आपका फंडामेंटल राइट है। अब यहां एक सवाल है, एक ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट है, हमारा जो लीगल सिस्टम है वो कंप्लीटली आप अच्छी तरीके से जानते हैं यूके का सिस्टम है। फंडामेंटल राइट की बात नहीं कर रहा हूं, फंडामेंटल राइट जो है वो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने कॉन्सेप्ट लिया, कॉन्सेप्ट वहां से आया। पर मैं आपको कहना चाह रहा हूं उसके आधार पर आप कोर्ट में जाना, याचिकाएं जो कोर्ट जारी, जो कोर्ट रिट जारी करता है, वो जो कार्य प्रणाली है कोर्ट की, ये कहां की है? ये यूके की है। ये हमारा पुराना अनुभव है। जो अंग्रेजी काल में फेडरल कोर्ट था वही तो हमारा सुप्रीम कोर्ट है, आपको अच्छी तरीके से पता है। तो ये कहने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं है, कई बार यह है कि पर जहां भी मुझे लगेगा कि यहां आपकी बात आगे पीछे हो जाएगी तो मैं आपसे ये बात कर लूंगा। अब हम जिस काम पर स्टडी तरीका दे रहा है वो विद्यार्थियों एक है लोकस स्टैंडी। आपने नाम सुना है कि नहीं सुना है मुझे नहीं पता, मगर मैं एक सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है, लीगल चलता है, ब्रिटिश कॉन्सेप्ट है, लोकस स्टैंडी। लोकस स्टैंडी का मतलब यह होता है कि जिस व्यक्ति के अधिकारों का हनन हुआ है वो व्यक्ति कोर्ट में जाए और कोर्ट उनके लिए न्याय प्रदान करेगा। यानी सीधी सी बात है, आप मांगोगे तो आपको अपना हक मिलेगा। लोकस स्टैंडी का मतलब यह है जिस व्यक्ति के अधिकारों का हनन हुआ है वो कोर्ट में जाए और वो कोर्ट में जाएगा तो कोर्ट उन्हें न्याय देगा। यानी जो मांगेगा उसे न्याय मिलेगा, जो नहीं मांगेगा उसे न्याय नहीं मिलेगा। ये ब्रिटिश कॉन्सेप्ट आपको अच्छी तरीके से पता होगा, ये एक ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट है। बेंथम वगैरह को पढ़ोगे तब देखना उसने लिखा है हमारे यहां पर न्याय बिकता है और बहुत ऊंचे दामों पर बिकता है। बेंथम ने लिखा था ये जज और वकील मौसेरे भाई हैं, यहां पर जिसके पास धन होता है, पैसा होता है, वो न्याय खरीदता है और न्याय बिकता है, और जिनके पास नहीं है वो गलत है या सही है ये मामला है ही नहीं, उसे न्याय नहीं मिलता। ये सिस्टम जिसको हम ट्रेडिशनल बोलते हैं, रूढ़िवादी कॉन्सेप्ट बोलते हैं, इस पर चलता था। हुआ ये, देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, आप अच्छी तरीके से जानते हैं, जो कोर्ट में नहीं जा सकते। भंवरी देवी कोर्ट में नहीं जाने की हिम्मत रखती थी, उसके ऊपर अत्याचार हुआ, फिर समाज को, उसके परिवार को समाज से बाहर कर दिया गया। आदमी समाज में रहता है, लेन देन की जरूरत पड़ती है, और उसके अंदर यदि समाज का दबाव हो तो कानून अपनी जगह काम करते हैं और सोसाइटी अपनी जगह काम करती है, यह सबको पता है।
अब भंवरी देवी तो सुप्रीम कोर्ट, जहां क्रिमिनल केसेस के अंदर एक पक्ष होता है जो आपको अच्छी तरीके से पता है, एक्यूज्ड के सामने जो केस लड़ रहा होता है वो स्टेट लड़ रही होती है। जैसे भंवरी देवी की ओर, भंवरी देवी ने एफआईआर करवाई तो भंवरी देवी की ओर से पैरवी स्टेट गवर्नमेंट करती है। ये मतलब जो क्रिमिनल केसेज होते हैं उसमें होता है। दीवानी केसेज में दोनों तरफ आपने पर्सन लड़ते हैं, इसलिए सिविल कहलाते हैं। सिविल का मतलब पर्सन टू पर्सन मामला होता है, उनको सिविल बोलते हैं। पेमारायण वर्सेज हेमाराम ऐसा लिखा है, इसका मतलब ये सिविल मामला है, एक पक्ष ये है, दूसरा पक्ष ये है, इन दोनों के बीच का मामला है। और जब क्रिमिनल होता है तो इसका मतलब यह हुआ उसने लॉ को क्रश किया है, तोड़ा है, उल्लंघन किया है, और इसलिए उसके जो जिसने लॉ को तोड़ा है उसके विरुद्ध खड़ा होने वाला जो होता है वो स्टेट होता है। इसलिए हम देखो विशाखा वर्सेज स्टेट गवर्नमेंट ये आया है ना, ऐसे होता है, मतलब क्रिमिनल केसेस में ऐसा होता है ना। अब मैं यहां हूं, इस लोकस स्टैंडी में तो वो तो भंवरी देवी जाना ही नहीं चाहती थी और उसकी हिम्मत भी नहीं थी, स्टेट गवर्नमेंट गई नहीं, मामला खत्म, हाई कोर्ट में डिसीजन हो गया, नौ महीने की सजा हो गई। गया कौन? विशाखा एनजीओ। विशाखा का क्या है भाई, अधिकारों का हनन जब हुआ वो भंवरी देवी के हुआ, तो विशाखा क्यों जा रही है? यह समझना जरूरी। 1979 का एक केस है विद्यार्थियों, याद रहे तो आपको रखना और नहीं रहे तो कोई बात नहीं है, ऐसा जरूरी नहीं है कि आप हर बात को याद रखें। जिसको हम हुसैन आरा खातून का मामला कहते हैं, आपने नाम सुना होगा। मैं यहां इस मामले को ले लेता हूं थोड़ा सा, जिसका नाम था हुसैन आरा खातून, थोड़ा सा हटके बात कर रहा हूं, है ना, एंड अदर्स। ये अदर्स इतने थे, लगभग चालीस हजार के आसपास अदर्स थे। के समझा रहा हूं, है ना, समझिए। ये किसके विरुद्ध गए? ये मामला ये था कि कुछ छोटे छोटे मामलों में चोरी करने वाले, साइकिल चोर, कभी रोटी चोर, कभी किसी का कुछ छोटी मोटी कई बार पड़ा था और दुकान से बिस्किट चोर लिए। जब पेट में भूखा होता है तो आदमी के सामने देश की, राष्ट्र की कानूनों की बातें करना नाजायज है, अनैतिक है, क्योंकि वहाँ आदमी के लिए सबसे महत्वपूर्ण होती है भूख होती है। और आप अच्छी तरीके से जानते हैं बहुत सारे अपराध इसलिए किए जाते हैं कि आदमी भूखे हैं। छोटे छोटे अपराध अंजाम दे देते हैं क्योंकि उनके पास में हाथ है पर हुनर नहीं है, हुनर है तो धंधा नहीं है, तो करेंगे क्या, इसलिए वो हाथ कोई और काम कर जाते हैं। और ऐसा ही मामला था विद्यार्थियों बिहार के अंदर, बहुत सारे छोटे छोटे मामलों के अंदर पुलिस ने कई लोगों को अरेस्ट किया और जेल में डाल दिया क्योंकि उसकी ओर से कोई जमानत देने वाला नहीं था और कोर्ट में वो जा नहीं सकते थे क्योंकि उनके पास में वो निर्धन थे, वो गरीब थे, वो असहाय थे, वो अनभिज्ञ थे, वो निर्योग्य थे, वो पिछड़े थे, वो दलित थे, असक्षम थे, वो कोर्ट में नहीं जा सकते। तब सुप्रीम कोर्ट में एक एडवोकेट हुआ करती थी पुष्पा कपिला हिंगोरानी, नाम आपने सुना होगा, एडवोकेट पुष्पा कपिला हिंगोरानी, बहुत इंपॉर्टेंट। पुष्पा कपिला हिंगोरानी ने बाहर की रहने वाली थी, विदेश से पढ़कर आई थी, बहुत अच्छी एडवोकेट थी। उसके दिमाग में विचार आया, जिन लोगों को और जो लोग न्याय के द्वार पर नहीं जा सकते, कोर्ट नहीं जा सकते, क्या उनको न्याय मिल ही नहीं सकता? क्या वास्तव में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो आर्टिकल 32 का क्लॉज 1 है, पढ़ा है, क्या लिखता है 32 का क्लॉज 1? यह लिखता है कि इस भाग के अंदर पद्धत अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए समुचित कार्रवाइयाँ, समुचित कार्रवाइयों का मतलब होता है एप्रोप्रिएट प्रोसीडिंग्स। ध्यान रखना क्या लिखा हुआ है, वापस यहां एक शब्द लिख देता हूं, समुचित कार्रवाइयां, एप्रोप्रिएट प्रोसीडिंग। समुचित कार्रवाइयों द्वारा उच्चतम न्यायालय समावेदन करने का अधिकार प्रत्याभूत करता है।
कहां लिखा हुआ है? आर्टिकल 32 जो आपको संवैधानिक उपचारों का अधिकार दे रहा है, उसका सेक्शन, उसका 32 का क्लॉज 1 के अंदर ये शब्द है। ये 32 का 1 है, इसमें चार क्लॉज हैं, मैं बात करूंगा, जिसमें 32 के क्लॉज 2 के तहत पिटिशन याचिक जो रिटें हैं वो जारी होती है पांच प्रकार की, मैं बात करूंगा। अब कपिला रानी ने यह सवाल खड़ा किया कि साहब आप कह रहे हैं कि जो इन व्यक्तियों को जो भाग तीन के अंदर, इस भाग के अंदर जो पद्धत अधिकार हैं उनको परिवर्तित कराने के लिए समुचित कार्रवाइयों के द्वारा उच्चतम न्यायालय समावेदन करने का अधिकार प्रत्याभूत करता है, देता है, तो यह समुचित कार्रवाइयां क्या है? क्या समुचित कार्रवाइयों का मतलब यह है कि जो कोर्ट जाएगा उसी को ही मिलेगा? अप्रोप्रिएट प्रोसीडिंग यही कहलाती है। सुप्रीम कोर्ट के उस समय जज हुआ करते थे, मैं आपको बता रहा हूं, यह मामला देखिए वापस वैसे के वैसे जा रहा हूं। एक विद्यार्थियों था कृष्णा अय्यर, नाम सुना होगा आपने, वी एन कृष्णा अय्यर, नाम मैं बता देता हूं या लिख देता हूं, ये बैक हो जाता हूं। केरला के रहने वाले थे वी एन कृष्णा अय्यर, एक तो ये थे, और दूसरे एक जज सुप्रीम कोर्ट में उस समय हुआ करते थे, गुजरात के रहने वाले पी एन भगवती। इनके सामने ये पुष्पा कपिला हिंगोरानी पक्ष रख रही है हुसैन आरा खातून का। हुसैन आरा खातून अदर का मामला यह है कि बिहार के जेल के अंदर बहुत सारे कैदी, चालीस हजार से ऊपर कैदी जेल में बंद थे, जिनकी ओर से कोई जमानत देने वाला नहीं था। पुष्पा कपिला हिंगोरानी ने इस मामले में यह सवाल उठाया कि सब समुचित कार्रवाइयों का मतलब यदि यह है कि वो लॉकस स्टैंड सिस्टम पे काम करेगा, जो कोर्ट जाएगा वो इसको न्याय मिलेगा, तो ये गलत है। हमारे संविधान का विचार और संविधान वेताओं का विचार ये नहीं था। न्याय का मतलब ये नहीं होता है, और संविधान की व्याख्या करने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट के पास है। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर विचार करते हुए दो जजों ने यह विचार किया कि वास्तव में समुचित कार्रवाइयों का मतलब तो यह नहीं होता कि जो कोर्ट जाएगा, जो पैसे वाला होगा वो धनवान होगा, जिसकी पहुंच होगी उसको न्याय मिलेगा। जिसकी पहुंच नहीं है, जो पिछड़ा है, दलित है, गरीब है, असक्षम है, असहाय है, उसको भी न्याय मिलना चाहिए। और इस मामले के अंदर जो बिहार गवर्नमेंट के विरुद्ध था, किसके विरुद्ध है ये? ये बिहार राज्य का होम मिनिस्ट्री, क्योंकि पुलिस वाला होम मिनिस्ट्री में आता है ना, उनके विरुद्ध था। गृह सचिव को कोर्ट ने सीधा बुलाया, आइए। पीएन भगवती और कृष्ण अय्यर ने इस मामले पर विचार करते हुए कपिला हिंगोरानी के पक्ष सुना और उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण डिसीजन दिया। मैं आपसे कहना चाहता हूं, गृह विभाग बिहार गवर्नमेंट को यह कहा, जितने भी लोग जेलों के अंदर बंद है और छोटे-छोटे अपराधों के दोषी हैं उन्हें छोड़ दिया जाए, क्योंकि वो इसलिए बंद है क्योंकि उन लोगों, छोड़ने का मतलब ये नहीं बरी नहीं है, मामला चलाएं, मगर उसे आप जेल में रखते हो, छोटे-छोटे साइकिल चोर के मामले में आपने रखते हो जो जमानती अपराध है, जिसके अंदर एसएसओ जो होता है वो यदि उसको जमानत दे सकता है और वहां पर एसएसओ के सामने कोई आया नहीं, स्टेशन ऑफिसर जो होता है उसकी बात कर रहा हूं, थानेदार जिसको जनरली बोलते हैं आप, वो जमानत देकर छोड़ सकता था। आपने इन लोगों को इसलिए नहीं छोड़ा कि इसकी ओर से कोई जमानत देने वाला नहीं था, तुरंत छोड़ा जाए। और विद्यार्थियों मैं कहना चाह रहा हूं, 1979 के अंदर यह बात मैं कर रहा हूं, 1979 के अंदर इन दो जजों ने यह निर्णय दे दिया। इस निर्णय के साथ में ये लोकस स्टैंडी जो सिस्टम था इसमें बहुत बड़ा एक चेंज आ गया। अब मामला ये सोच आ गई कोर्ट के अंदर, ये विचार आने लगा कोर्ट के अंदर 1979 के बाद कि यदि कोई व्यक्ति लोक हित के अंदर, पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर कोई व्यक्ति या कोई संस्था जो किसी व्यक्ति की ओर से जो गरीब है, पिछड़ा है, असहाय है, असक्षम है, जो कोर्ट में नहीं जा सकता, उनकी ओर से याचिका डालना चाहे तो डाल सकता है, कोर्ट उस पर विचार करेगा। इसको ही पीआईएल कहते हैं। और यहां से पीआईएल का जन्म हुआ। आप अच्छे तरीके से जानते हैं, ये फादर ऑफ the PIL कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? Father of PIL. PN Bhagwati का नाम ने बहुत सुना होगा। और पुष्पा कपिला हिंगोरानी कहलाती है मदर ऑफ the PIL. पहली बार कोर्ट ने पीआईएल यहां जन्म 1979 में पीआईएल जन्म हुआ। ये फर्स्ट पीआईएल केस कहलाता है। Is first PIL case Hussain Ara Khatoon versus Bihar state 1979, PN Bhagwati और कृष्ण अय्यर का निर्णय, एडवोकेट पुष्पा कपिला रानी हिंगोरानी की पैरवी और एक डिसीजन। यहां से एक ये मामला 1979 में, मेरा कहने का मतलब यह है, जो आया उसने बहुत कुछ चेंज कर दिए। उसने एक बहुत बड़ा एक सामाजिक आर्थिक न्याय का जो कॉन्सेप्ट था उसको बदल कर रख दिया। उसने विद्यार्थियों शोषण, जो लोग जानकारी नहीं है, अनभिज्ञ हैं, जो गरीब हैं, पिछड़े हैं, उनके शोषण को रोकने के लिए एक नया मार्ग प्रस्तुत किया। उन्होंने लोक प्रशासन को सक्रियता प्रदान की। मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, न्यायिक प्रक्रिया के अंदर सरलता आई और सामान्य मामलों को कोर्ट सुनना एक पीआईएल सो मोटो से, अखबार में खबर से, किसी और अन्य व्यक्ति की ओर से लोकहित में डाली गई याचिका को मामले को सुनने लगा। और इसी को हम जनरल लैंग्वेज में, लीगल लैंग्वेज में या विधिक भाषा में हम पीआईएल कहते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहते हैं। मैं कभी आपसे पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन और इस मामले को आगे हम बात करेंगे। आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, इस पर ज्यादा चर्चा आगे हुई वो विद्यार्थियों सुप्रीम कोर्ट के अंदर SP Gupta versus Union of India का मामला आपको पता होगा, फर्स्ट जजेस केस के नाम से जाना जाता है, 1982 का मामला था, उस पर हुई। उसके बाद PUDR versus Union of India का मामला जो आपको पता होगा 1982 का, एशियाड प्रोजेक्ट के बारे में उठाए गए मजदूरों का मामला था, उस पर भी पीआईएल थी, आप अच्छी तरीके से जानते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट मामला, आपने नाम सुना होगा, टोल्गा टेली, ओल्गा टेलिस का मामला, जिसके अंदर मजदूरों को, जो थड़ियों पर काम करने वाले मजदूरों हैं, उनके मामले को कोर्ट ने सुना 1985। ऐसे बहुत सारे मामले सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल के जरिए आए और ऐसी एक पीआईएल विशाखा ने लगाई, जिसको कहते हैं विशाखा वर्सेस राजस्थान राज्य 1997 का मामला, जो बिहार, जो हमारे भंवरी देवी प्रकरण के साथ जुड़ा हुआ था राजस्थान के, उस मामले पर सुनवाई हुई। मैं वापस जा रहा हूं वहीं पर जहां मैंने छोड़ा था, भंवरी देवी प्रकरण के बाद जो पीआईएल आई, ये पीआईएल थी। और इस पीआईएल को कितने लोग सुन रहे हैं? तीन जजेस की बेंच सुन रही है। इस तीन जजेस की बेंच ने जो डिसीजन दिया 13 अगस्त, यह डिसीजन आया था विद्यार्थियों, याद दिलाना चाह रहा हूं, 13 अगस्त 1997। और एक बहुत बड़ी गाइडलाइन जारी की गई। मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, बहुत बड़ी गाइडलाइन जारी की गई। और गाइडलाइन क्या थी यह आप बात समझिए। अब मैं इस पर एक बहुत बड़ी गाइडलाइन जारी की गई। गाइडलाइन किस पर जारी हो रही है? गाइडलाइन हो रही है विशाखा के मामले पर। मामला क्या है? मामला है कार्य स्थलों पर, वर्किंग पैलेस पर, कार्य स्थलों पर महिला वुमन सेक्सुअल हैरासमेंट, यौन उत्पीड़न, कई बार सवाल आ जाता है विशाखा वर्सेज राजस्थान राज्य 1997 का मामला क्या है, तो कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, नॉट महिलाओं का यौन उत्पीड़न, not woman sexual harassment, बल ऑन वर्किंग पैलेस जो हो रहा है, जो कार्यस्थलों पर जहां पर महिला काम करती है, चाहे वो प्राइवेट है, चाहे गवर्नमेंट है, चाहे कैसे भी सेक्टर का है, पब्लिक है या प्राइवेट, नो प्रॉब्लम, जिस भी सेक्टर का है, वहां पर यदि महिला का यौन उत्पीड़न होता है, इस पर एक बहुत बड़ी गाइडलाइन जारी की गई। आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, न्यायालय यदि किसी प्रकार का डिसीजन देता है तो वो एज ए लॉ होता है। सुप्रीम कोर्ट का निर्णय एज ए लॉ होता है जब तक उस पर विधायिका लॉ नहीं बनाती है, पार्लियामेंट लॉ नहीं बनाती है। सुप्रीम कोर्ट के इन तीन जजों ने उस समय कहा था कि जब तक कानून पार्लियामेंट नहीं बनाती है, विधायिका नहीं बनाती है, तब तक एज ए ये लॉ काम करेंगे, एज ए ये लॉ की तरफ हिंदुस्तान में चलता रहेगा। ये उसने उस मामले में कहा भी था। मैं आपको जानकारी के लिए बताना चाहता हूं, यदि आपको याद रहे तो इस गाइडलाइन के अंदर बात क्या कही गई थी, एक सिंपल सी बात, मैं आगे इस लॉ की भी बात करूंगा। कंप्लीटली जो डिसीजन होगा वो हम समझ में आएगा, वो लॉ पर समझने की कोशिश करेंगे, मगर जनरली थोड़ा सा आउट लाइन से देख लेते हैं कि इसमें था क्या। इस मामले के अंदर यह कहा गया कि भाई जो नियोक्ता है, नियोक्ता का मतलब अपॉइंटिंग अथॉरिटी, जो अपॉइंटर है, जो सर्विस प्रोवाइडर है, वो कौन हो सकता है? इस पब्लिक आदमी, पब्लिक भी हो सकता है, गवर्नमेंट भी हो सकती है, एंड प्राइवेट भी हो सकता है, कोई भी, कोई संस्था हो सकती है, संगठन हो सकता है, कोई शाखा हो सकती है, कोई यूनिट हो सकती है, कोई कंपनी हो सकती है, कोई कॉलेज हो सकता है, कोई स्कूल हो सकती है, कोई हो सकता है, घर हो सकता है, बड़े-बड़े घर, बड़े-बड़े लोगों के, बड़े-बड़े घरों के बड़े-बड़े लोगों में बहुत सारे नौकर होते हैं, वो भी तो वर्किंग पैलेस जो भी है, चाहे वो किसी भी सेक्टर का है, वो महिलाओं के यौन उत्पीड़न को रोकने के लिए समुचित कदम उठाए। अब समुचित का आपने, आप समझ रहे हैं अप्रोप्रिएट, और अप्रोप्रिएट की कितनी हमारे, अ, कोर्ट इसको शब्द को कैसे ले रहा है, ये बात अभी मैंने आपसे कही। मतलब आप समझिए कई चीजें देखिए, जब भी आप मेंस लिख रहे होते हैं जब, तो उस समय ऐसी जो शब्द हैं जो हमारी आदत में डाल दो, आप बोलचाल की आदत में डाल दो, वो अपने आप आपके हाथ लिख देंगे, पेपर में अपने आप लिख देगा, वो कॉपी में अपने आप लिख देगा। और आपने यदि आदत में नहीं डाला इन शब्दों को, तो मैं आपको बता दूं, ये आपको उस समय जब हम लिख रहे होते हैं एग्जाम के अंदर, तब हमारे को ये याद नहीं आते, हमें आदत में डालना चाहिए। और मैं मानता हूं कि आप भले ही किस सिंपल जनरल जो सामने वाले को समझ में आए वैसे ही बोलें, ये जरूरी नहीं है। आप अच्छी तरीके से जानते हैं, लीगल मीनिंग जो होती है वो आपके पन्ने पर उतरनी चाहिए, वो उतरनी चाहिए। बाकी तो सब जानते हैं, सबसे सरल भाषा वो और सबसे सरल बोली वो, जो बोले नैना बावरे और समझे छैया सांवरे, वो तो वही समझ, आंखों आंखों में लोग समझ जाते हैं, बात तो वही हो जाती, मगर यहाँ बात नहीं है। यहाँ सामने वाले के कलेजे में उतर कर ये समझाना है कि ये क्वालिटी है और सिलेक्शन करना पड़ेगा, तब सिलेक्शन होता है। प्रतिभाएं किसी की मोहताज तो नहीं होती, मगर प्रतिभाओं को सही रास्ता भी दिखाना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि पानी जब नदी में चलता है तो बहुत उपयोगी होता है, और जब वही पानी किनारों को पार कर देता है तो कयामत लाता है। तो ये पानी है, प्रतिभा और पानी में फर्क नहीं होता। इनको रास्ते देने की जरूरत तो नहीं है, मगर सही रास्ते पर रखना भी जरूरी है। ये समाज और हमारा रेस्पॉन्सिबिलिटी है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, आप एकदम अपनी शब्दावली को ऐसे रखें, सामान्य बोलचाल में भी वो शब्दों को यूज करें, उपयोग लें जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और काम आते हैं। इससे आपका लैंग्वेज स्टैंडर्ड सुधरेगा, पर्सनालिटी में सुधार आएगा, बोलचाल में फर्क पड़ेगा और आप बहुत कॉन्फिडेंट फील करोगे कि मैं यहाँ ठीक हूँ। इसलिए मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, बाकी तो मर्जी आपकी है, जैसे आप पढ़ोगे वैसा पढ़ना है। तो वो कह रहा है इसके लिए समुचित व्यवस्था करें। इसका मतलब यह है कि किसी महिला के साथ यदि कार्यस्थल पर किसी प्रकार का सामाजिक कोई शारीरिक उत्पीड़न होता है, उसके साथ में इस प्रकार के संबंध बनाने के लिए प्रस्ताव रखता है, कोई आगे बढ़ता है। आपने देखा होगा जहां वर्किंग पैलेस पर महिलाएं काम करती है वहां पर जनरली मैन अपने आप में, जनरली की बात का आप समझ रहे हैं, मैं कहने का मतलब मेरा यह है कि आ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो महिला पर छीटाकशी करते हैं, वो अपना प्रभाव वहां दिखाते हैं, उनके साथ सेक्सुअल रिलेशंस बनाने की कोशिश करते हैं, छीटाकशी करते हैं, अश्लील साहित्य, पॉर्न जैसी चीजें देते हैं, किताब दे देते हैं, ये बहुत अच्छी किताब है, तो पूजा करो। या यौन संबंध या यौन आचरण करते हैं, इस प्रकार से बैठना, इस प्रकार से बोलना, इस प्रकार से यूं कंधा मिलाना, टच करना, बैड टच बोलते हैं, एक टक नजर से, बुरी नजर से यूं देखना, ये सब क्या है?
और यही सेक्सुअल हैरासमेंट कहलाता है, यही यौन उत्पीड़न कहलाता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा उन स्थलों पर इस प्रकार का कार्रवाई नहीं होनी चाहिए और यदि ऐसा होता है तो उसके विरुद्ध सरकार है तो सरकार के सेवा नियमों के तहत कार्रवाई होनी चाहिए, उसमें यह मामला शामिल करना चाहिए सर्विस रूल के अंदर और उनके विरुद्ध उनकी कार्रवाई होनी चाहिए। उस कार्मिक के विरुद्ध वो नियुक्ता कार्रवाई करे, उसका ये रेस्पॉन्सिबिलिटी है, उसकी ये ड्यूटी है, उसका ये काम है, उसको ऐसा करना होगा। इसके साथ में उसने कहा यदि कोई प्राइवेट नियोक्ता है, वहां सर्विस रूल लागू नहीं होते, वहां पर अपने रूल्स लागू होते हैं, परंतु वहां पर आप अच्छी तरीके से जानते हैं एक कानून बना हुआ है औद्योगिक नियोजन स्टैंडिंग ऑर्डर एक्ट 1946, जिसके तहत जो नियोक्ता है प्राइवेट सेक्टर का वो स्टैंडिंग ऑर्डर जारी करता है कि भाई ऐसे काम करोगे, ये काम करो। उस स्टैंडिंग ऑर्डर के अंदर इन मामलों को शामिल किया जाए, कोई भी पुरुष यदि ऐसा करता है तो उनके विरुद्ध कार्रवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जहां पर इस प्रकार के काम महिलाएं काम कर रही है उन पर वहां पर एक प्रकार की कमेटी बनाई जाए और एक काउंसलर नियुक्त किए जाए और वो कमेटी महिलाओं के उस स्थल पर वो कमेटी उस महिला से संबंधित मामलों के यौन उत्पीड़न के मामलों की सुनवाई करेगी और कमेटी के बारे में जानकारी बाहर लगाई जाएगी, स्पष्ट अक्षरों में लिखा जाएगा, उनके फोन नंबर लिखे जाएंगे, कमेटी की मुखिया महिला होगी और वो कमेटी बाउंडिंग टाइम के अंदर एक तय समय के अंदर, विशेष समय के अंदर वो कार्रवाई को पूरी करेगी। ऐसा नहीं है कि कमेटी चलती रहे, ऐसा नहीं होगा। वो कार्रवाई पूरी तरीके से गोपनीय रखी जाएगी, किसी रूप में महिला का नाम या और किसी का नाम उजागर नहीं किया जाएगा। हां, जो प्रत्यार्थी है, जिस पर आरोप लगाया गया है, जिस महिला ने, व्यथित महिला ने जिस पर आरोप लगाया है, जो प्रत्यार्थी है, उस पर उसका नाम चला जाता है तो नो प्रॉब्लम। इस कमेटी के अंदर आधी महिलाएं हो गई। इस प्रकार की एक गाइडलाइन सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर जारी की और साथ ही नियोक्ता को यह कहा यदि उस महिला के विरुद्ध इस प्रकार का हैरेसमेंट होता है तो वहां पर उस व्यक्ति के पास में नियोक्ता का यह रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पुलिस को, यानी जो ऑफिसर्स है वहां पर मुकदमा दर्ज करवाए। यदि कोई मान लीजिए यदि वहां पर सुलझ जाता है, कमेटी रिपोर्ट देती है और वहां लगता है कमेटी को कि वास्तव में इस आदमी ने सेक्सुअल हैरेसमेंट किया है और ऐसा हुआ है, तो यहां पर नियोक्ता की, क्योंकि वो रिपोर्ट नियोक्ता को जाती है, जो इंटरनल कंप्लेंट कमेटी होती है, आईसीसी होती है, उसकी रिपोर्ट नियोक्ता को देते हैं और नियोक्ता उस रिपोर्ट के आधार पर उनकी ड्यूटी बनती है, उसका कर्तव्य है, जो लॉ में मैं आगे पढ़ाऊंगा, कानून जो बना उस पर पढ़ाऊंगा, उसकी ड्यूटी बनती है कि पुलिस में मामला दर्ज कराए और पुलिस उस मामले के अंदर आप अच्छी तरीके से जानते हैं सेक्सुअल हैरेसमेंट जो आउटरेज मोडेस्टी ऑफ वुमन हुई है, उसके तहत तीन सौ चौवन इंडियन पेनल कोड के तीन सौ चौवन के तहत मुकदमा दर्ज करेगी। और यदि उसके साथ में किसी प्रकार की इंसल्ट हुई है तो 509 के तहत मुकदमा दर्ज करेगी। धमकी दी है 506 लगेगा। और आप अच्छी तरीके से जानते हैं तीन साल की सजा और जुर्माना हो सकता है 509 और तीन सौ चौवन में। और वहां पर जो महिला ने कह दिया वो ही जज लिखेगा। और एविडेंस एक्ट 1872 का सेक्शन 113 बी एविडेंस वर्क करेगा। अर्थात महिला ने जो कहा है वो अपने आप में अवधारणा है, सही है। यदि पुरुष निर्दोष है तो ये साबित करे कि मैं निर्दोष हूं। उसने कहा, वो खुदा ने कहा। सुप्रीम कोर्ट का यह डिसीजन था कार्यस्थलों पर महिला यौन उत्पीड़न को रोकने को लेकर। और देखिए संवेदनशीलता से देखिए, यहां पर मोड़ आप देखिए, उन्नीस सौ सत्तानवे का इस डिसीजन के बाद भी हमारी पार्लियामेंट ने इस पर लॉ नहीं बनाया और बनाने में 16 साल लग गए, इतने ही लगे। आपको जानकारी हो, इस गाइडलाइन के आधार पर, गाइडलाइन किस आधार पर जारी की गई? विशाखा। विशाखा ने किस आधार पर मामला डाला? भंवरी देवी। इस आधार पर इस केस पर फिल्में बनी। जगमोहन मुंदड़ा ने एक पिक्चर बनाई थी 2000 में, बवंडर, पहली राजस्थानी पिक्चर है जिसे राष्ट्रीय पुरस्कार मिला, बवंडर। भंवरी देवी प्रकरण 1992 पर बनी थी, याद है आपको। तो मैं कहना चाह रहा हूं विद्यार्थियों, इस गाइडलाइन के आधार पर 2013 के अंदर एक कानून बना, जिस कानून को हम कहते हैं महिलाओं का कार्य स्थल पर यौन उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध एंड प्रतितोष अधिनियम 2013। उस समय महिला एंड बाल विकास मंत्री कृष्णा तीरथ हुआ करती थी, यूपीए की गवर्नमेंट हुआ करती थी, मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री हुआ करते थे।
और उस समय पार्लियामेंट के अंदर यह कानून पास किया गया जो महिलाओं को कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न को रोकने की बात कहता है। यह कानून क्या है यह भी समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि लॉ के बिना तो मामला समझ में ही नहीं आया था। जो बात आपने कही वो बात यहां तक तो ठीक थी, मगर लॉ क्या कहता है ये मामला तो हमें समझना पड़ेगा, ये तो हमें देखना पड़ेगा कि नहीं तो हम पढ़ेंगे कैसे। वो गाइडलाइन उसमें आ जाएगी, पूरी की पूरी हूबहू उतर जाएगी, नो प्रॉब्लम। इसलिए मैं सीधा सेक्शन पर आता हूं, सीधा लॉ पर आता हूं, और लॉ क्या है ये बात आपको अभी करता हूं। देखिए ये मैं ऊपर ही चढ़ा रहा हूं क्योंकि देखिए मेरे लिए बस की बात ये नहीं रही कि मैं कहीं ये ऐसे क्या कहते हैं पेज चेंज करने वाला मामला है ना, उसको मैं समझ अभी तक पाया नहीं हूं। ऐसे कहीं यहां से करते हैं वो, ऐसे आगे पीछे कहीं होता है, वो एक ही पेज सेलेक्ट किया हुआ है इसलिए दूसरा पेज होगा नहीं, मेरे से नहीं होगा, इसलिए ऐसा। अब मामला क्या है देखिए, मामला है सेक्सुअल हैरेसमेंट का, लिख देता हूं, मामला है सेक्सुअल हैरेसमेंट, यौन उत्पीड़न। देखो यौन उत्पीड़न में छीटाकशी करना, ऐसी बातें करना, अश्लील साहित्य दिखाना, पौरन दिखाना, कपड़े उतारना, नग्न करना, पीछा करना, बार बार व्हाट्सएप पर मैसेज करना, फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजना, महिला ने कहा मत भेज मान जा, डिलीट करती है वो वापस भेजता है गुड मॉर्निंग हाय आए, तीन साल के लिए अंदर लेके चला जाएगा, तीन सौ चौवन डी लग जाएगा। और आपको बता दूं तीन सौ चौवन अब इतनी हार्ड कर दी है जेएस वर्मा कमेटी की रिपोर्ट के बाद, निर्भया कांड के बाद 2013 में इंडियन पेनल कोड में इसके साथ जो संशोधन हुआ उसमें तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी, तीन सौ चौवन सी, तीन सौ चौवन डी, चार क्लॉज जोड़ दिए गए। और किसी भी प्रकार का मामला आता है महिला पर, यदि आप कोई ऐसी बात भी करते हैं जो गलत है, जैसे आपको पता होगा कहते हो ना आइटम, अभी एक हमारे बहुत बड़े नेता जो पूर्व सीएम रहे, उन्होंने कह दिया एक महिला को आइटम, आइटम तीन सौ चौवन ए लगता है और तीन साल की सजा और जुर्माने का प्रावधान है यदि वो महिला कोर्ट में चली जाए तो।
आज का टेक्नोलॉजी का टाइम है, सब कुछ ऑनलाइन होता है, इसलिए मैं आपको एक सलाह देता हूं, पढ़ रहे हैं वो तो पढ़ ही रहे हैं, बाकी कुछ कर नहीं रहे हैं। और जो फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने का और व्हाट्सएप पर मैसेज भेजने का काम कर रहे हैं, अपने माँ बाप पर एक एहसान कर दीजिए, किसी लड़की को मत भेजना, नहीं तो तीन सौ चौवन डी लग जाएगा, पीछा करने का मामला लग जाएगा, स्टर्लिंग का मामला लग जाएगा और तीन साल तक सजा से खुदा नहीं बचा सकता। मैं बता दूं, ऑनलाइन में खुदा नहीं बचा सकता, क्योंकि अपने आप में प्रूफ होता है, जज भी कुछ नहीं कर सकता। इसलिए बचाव ही उपचार है। खत्म करते हैं इसमें। सेक्सुअल हैरेसमेंट किसका? ऑफ वुमन। किसका सेक्सुअल हैरेसमेंट की मैं बात कर रहा हूं? औरतों के सेक्सुअल हैरेसमेंट की बात कर रहा हूं। कहां पर कर रहा हूं? At working palace. Working palace का मतलब क्या है? वर्किंग पैलेस का मतलब है कोई भी प्राइवेट हो सकता, कोई संस्था, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई संगठन, कोई विद्यालय, कोई स्कूल, कोई कॉलेज, कोई यूनिट, कोई शाखा, कोई हो सकता है। वर्किंग पैलेस क्या करना है? करना यह है, इसका प्रिवेंशन होना चाहिए। प्रिवेंशन का मतलब क्या है? निवारण होना चाहिए, निपटारा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए निवारण। दूसरा, इस पर रोक होनी चाहिए, prohibition. Prohibited area, military area में लिखा होता है वैसा है, प्रोहिबिशन एंड रेड्रेसल। रेड्रेसल का मतलब होता है विद्यार्थियों प्रतितोष, उसका प्रतिकर, उसके लिए प्रति नहीं होना चाहिए, निवारण होना चाहिए, रुकने चाहिए, नहीं होना चाहिए, प्रतितोष मिलना चाहिए। क्या है ये? एक कानून, एक्ट कब बना? दो हज़ार तेरह। कानून का नाम क्या है? कानून का नाम है sexual harassment of woman at working place prevention prohibition and redressal act 2013। Krishna Tirath, महिला बाल विकास मंत्री, भारत सरकार द्वारा, भारतीय इंडियन पार्लियामेंट द्वारा बनाया गया ये कानून। किसने बनाया ये कानून?
पार्लियामेंट। ये पार्लियामेंट का एक बनाया गया कानून। क्यों बनाया ये कानून? वर्किंग पैलेस पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न रोकने को लेकर। ऐसा कोई मामला है विशाखा में कहा उस गाइडलाइन के हिसाब से बना। वाई? क्यों क्यों बनाया गया कानून? इस फर्स्ट इस गाइडलाइन विशाखा केस, it's clear, कोई प्रॉब्लम नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 राइट देता है कि इक्वलिटी, बढ़ती उपजीविका, कारोबार की स्वतंत्रता और मानवीय गरिमा के साथ जीना, इसको एक्टिव करना। अगली बात, हम यूएन के मेंबर हैं और यूएन का एक विद्यार्थियों कन्वेंशन हुआ है जिसका नाम है C E D A W. नाम सुना है आपने? 93 के अंदर ये कन्वेंशन आया था जिस पर भारत सरकार हस्ताक्षर कर चुकी है 25 जून उन्नीस सौ तिरानवे को। ये क्या है? सैडो क्या है? सैडो यह है कि convention on the elimination of all form of discrimination against women, महिलाओं के ऊपर किसी भी प्रकार का होने वाले उत्पीड़न को रोकने को लेकर एक कन्वेंशन, एक अभिसमय लाया गया और इस पर हिंदुस्तान सरकार साइन कर चुका है, हमारा देश साइन कर चुका है। तो हमारी ये ड्यूटी बनती है मानने के लिए यूएनओ के किसी लॉ को हम जरूरी बाध्य नहीं है, उनके अभिसमय को माने ये जरूरी नहीं है, उनके पैक्ट एग्रीमेंट समझौतों को माने हम जरूरी नहीं है, परंतु यदि हमें हमारा दृष्टिकोण सही है और हम सोचते हैं कि वास्तव में ये ठीक है तो हमारे यहाँ ये ड्यूटी बनती है कि हम उसके अनुसार लॉ बनाएं। इन सब के कारण हमने विद्यार्थियों पार्लियामेंट ने क्या बनाया, ये लॉ बनाया। और इस लॉ, इस एक्ट, इस अधिनियम के अंदर जानकारी के लिए बताना चाहता हूं, 13 सेक्शन है। कितने सेक्शन है?
धाराएं हैं और आठ अध्याय हैं जो ये काम करते हैं। कोई भी लॉ बनेगा तो लॉ के आधार पर विद्यार्थियों रूल बनाए जाएंगे। क्या बनाए जाएंगे? रूल। रूल कौन बनाता है? रूल पार्लियामेंट नहीं बनाता, रूल बनाती है गवर्नमेंट। कौन बनाती है? गवर्नमेंट बनाती है। और इस कानून के अंदर सेक्शन थर्टी जो है, सेक्शन ट्वेंटी नाइन जो है, वो ये कहता है कि पार्लियामेंट इसके ऊपर रूल बनाएगी, सॉरी सरकार इस पर, केंद्र सरकार इस पर रूल बनाएगी और महिला बाल विकास मंत्रालय द्वारा इस पर विद्यार्थियों रूल बनाए गए, जो मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, दिसंबर 2013 में इस पर रूल बनाए गए। और ये लॉ एंड रूल प्रत्येक नियोक्ता, सर्विस प्रोवाइडर जो है उसको ये मानना होता है और उसके आधार पर काम करना होता है। इस लॉ की मैं पूरी बात तो आपसे नहीं करूंगा क्योंकि मेरे ख्याल से ये लॉ आप पूरा पढ़ने की कोशिश करोगे, लंबा इतना पढ़ने की कोशिश करोगे हर सेक्शन, तो आपके लिए कितना ठीक रहेगा। मैं एक कोशिश करता हूं कि आपको ये थोड़ा सा समझा दूं, सिंपल सिंपल बात है। इस, इस जो एक्ट है, इस एक्ट के अंदर जो पहला एक्ट है उसमें तो ये जो सेक्शन है वो एक साफ कहता है कि इसका जो नाम है वो क्या है। तो नाम क्या है? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध एवं प्रतितोष अधिनियम 2013, जो पूरे भारत में लागू होता है, जम्मू कश्मीर सहित, रहित नहीं सहित, पूरे हिंदुस्तान के अंदर लागू होता है। और इस सेक्शंस के अंदर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, जो कुछ, अ, मीनिंग्स हैं वो इस सेक्शन के, सॉरी इस, अ, एक्ट के जो सेक्शन टू है, जो धारा दो है, उसके अंदर कुछ मीनिंग है। मीनिंग क्या है? मीनिंग्स जो इसमें है जो बहुत जरूरी है, ये बहुत जरूरी समझना होता है किसी कानून को समझने के लिए। पहली बात तो यह होता है कि व्यथित कौन है। व्यथित केवल और केवल महिला है। कौन है? जो शिकायत करती है, जो परिवाद लाती है, वो व्यथित महिला। जो शिकायत करने वाली है वो महिला होगी। ये महिलाओं के लिए लॉ है, पुरुष के लिए नहीं। यूं नहीं कोई पुरुष जाए इनके एक साथ लुगाई मने खा गई ना। बहुत सारे कानून, क्योंकि हमारे संविधान का फिफ्टीन का क्लॉज थ्री ये कहता है कि महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष प्रावधान किया जाता है, तो लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं होता है, इन्हीं सेक्शन पंद्रह एक और पंद्रह दो का उल्लंघन नहीं माना जाएगा, ये पंद्रह तीन में लिखा हुआ है। आपने सुना है ना, गर्ल्स कॉलेज होते हैं, बॉयज कॉलेज नहीं होते, को एजुकेशन कॉलेज होते हैं। हमारी जुबान ऐसी रहती है, हम बोलते हैं बॉयज कॉलेज, और बॉयज होता ही नहीं, उनके लिए विशेष प्रावधान की बात ही नहीं है, महिलाओं के लिए होता है। महिलाओं के कॉलेज में कोई पुरुष एडमिशन नहीं ले सकता, मगर किसी बॉयज कॉलेज के अंदर या पुरुष कॉलेज के अंदर महिलाएं एडमिशन ले सकती है, क्योंकि वो तो को एजुकेशन है, उनके लिए कोई विशेष, तो विशेष ये केवल महिला। दूसरी बात, प्रत्यार्थी कौन होगा? प्रत्यार्थी वो होगा जिसके विरुद्ध ये महिला केस लाई है। केस का मतलब ये कोई एफआईआर नहीं होगी। यहां पर मैं आपको बता देता हूं, कार्यस्थल पर महिला यौन उत्पीड़न अधिनियम के अंतर्गत कोई नहीं, वर्किंग प्लेस पर जो काम है वो नियोक्ता का रेस्पॉन्सिबिलिटी है, वो कमेटी का गठन करेगा, वो उस मामलों को निपटाएगा, वह इंटरनल कंप्लेंट कमेटी होगी और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर लोकल कंप्लेंट कमेटी होगी जो काम करेगी। जो इंटरनल कंप्लेंट कमेटी होगी वो सेक्शन फोर के तहत काम करेगी और जो लोकल लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिलाधीश की अधिसूचना द्वारा बनाई गई कमेटी होगी वो सेक्शन सिक्स एंड सेक्शन सेवन के तहत काम करेगी। ये उन कमेटियों की बात है जो मामले को निपटाएगी, सुलह करवाएगी या उसके लिए जुर्माना करेगी। उस कार्मिक के विरुद्ध आ, कोई आ, सर्विस रूल के तहत या अपनी जो रीति तय करेगी कि इनके विरुद्ध कैसी कार्रवाई करनी चाहिए वो तय करेगी, और वो ये तय करेगी कि उनके विरुद्ध एफआईआर करवाई जाए यदि इस प्रकार का मैटर बन जाता है और वो सिद्ध दोष पाया जाता है। तो मैं आपको समझा रहा हूं इस मैटर को, थोड़ा सा आप समझना है इस मैटर को, यहां समझ लो प्रत्यार्थी। दूसरी बात, कार्यस्थल का मतलब क्या है? कार्यस्थल का मतलब है कोई भी स्थान। तीसरी बात मैं आपको बता दूं, यौन उत्पीड़न का मतलब क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट बात यहां पर विद्यार्थियों आ रही है, वो आ रही है कि यौन उत्पीड़न या लैंगिक उत्पीड़न क्या होता है। तो मैं आपको एक बात बहुत अच्छी तरीके से बता देता हूं, यहां स्पष्ट मीनिंग लिखी हुई है सेक्शन टू के अंदर लैंगिक उत्पीड़न की। वो यह है कि यदि कोई व्यक्ति शारीरिक संपर्क करने की कोशिश करता है, कुर्सी पर कुर्सी बैठा है, सामने वाला यूं पग लगाता है, महिला यूं टच करने की कोशिश करता है, सब समझते हैं, कोई संपर्क करता है, कोई किसी प्रकार का अग्रगमन कोशिश करता है, आगे बढ़ने की कोशिश करता है, या लैंगिक अनुकूलता की मांग करता है, इस प्रकार की बातें करता है, इस प्रकार से संपर्क करने की कोशिश करता है, इस प्रकार की कोई टिप्पणी करता है, इस प्रकार का कोई अनुरोध करता है, मांग करता है, कोई अश्लील साहित्य दिखाता है। ये ये बात देखिए विशाखा केस में थी, मैंने कहा उस गाइडलाइन के हिसाब से बना है। लैंगिक प्रकृति की कोई अवांछनीय गतिविधि करता है, चाहे वो मौखिक हो सकती है, शारीरिक हो सकती है, अमौखिक हो सकती है, कोई आचरण करता है, कोई इशारा करता है, इस प्रकार से नजर पहचान महिलाओं में सबसे ज्यादा होती है।
मैं आपको बता दूं, भगवान ने महिला का इंटरनल सेंस इतना सुपर बनाया है उनका कि वो सामने वाले आदमी को देखकर पता लग जाती है कि इसकी नीति क्या है, ये सोचता क्या है, ये करना क्या चाहता है। और पुरुष को यह भी पता नहीं होता कि इसका परिणाम क्या होगा, जबकि वो सब जानती है। इसका इंटरनल सेंस लेडी का बहुत सुपर होता है। आपको पता होगा भगवान ने उनको ये प्रकृति ने प्रदान किया है। सौ किलोमीटर दूर यदि बच्चा बैठा हुआ है और बच्चा रोता है तो मां कह देती है मेरा बेटे को भूख लग गई, बेटा रो रहा है, पेन आयो दूध आ जाता है उसके थनों में, बच्चा रोने लगता है, भूख लगती है, ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक। वो बस में बैठी है, कुछ काम कर रही है, तो उनके लिए जरूरी नहीं है कि ऐसी स्थिति के अंदर उनको समुचित सुविधाएं प्रदान की जाए। सम, ये नियोक्ता का काम। देखिए, ये कोई लॉ बनता है तो उसके पीछे जो इंटेंशन होता है वो बहुत सुपर होता है, बहुत सलीका नैतिकता लिए हुए होता है, मगर उसका यूज कैसे होता है कि वो इंप्लीमेंटेशन कैसे होता है, ये बात हमारी है, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है। लॉ बुरा नहीं होता, लॉ का मिसयूज करने वाले लोग, उसको बुरा बनाने वाले लोग होते हैं, हम होते हैं। हम किसी कानून की आलोचना नहीं कर सकते, हम व्यवस्थाओं की आलोचना कर सकते हैं। तो लैंगिक उत्पीड़न को लेकर है। अगली बात इसमें विद्यार्थियों खास बात है वो है पॉश को लेकर। यहाँ जो सेक्शन थ्री है इसका मैं आपको याद दिलाना चाह रहा हूं, जिसमें पॉश की बात है। पॉश का मतलब आप समझे, prevention of sexual harassment, prevention of sexual harassment, अर्थात किसी महिला के साथ लैंगिक उत्पीड़न होता है तो यह निर्देश है कि वो नहीं होना चाहिए। और साफ बात है, इस प्रकार की परिस्थितियां और आचरण बनाया जाए, इस प्रकार के कार्य किए जाए कि महिलाएं सही तरीके, समुचित तरीके से, सही तरीके से काम करें, एक तरीके से भयमुक्त वातावरण हो, उसके लिए ऐसा वातावरण हो ताकि वो अपने आप को कॉन्फिडेंट फील करे। ये नियोक्ता का कार्य है, ऐसा करना चाहिए। अहितकर उनके लिए नहीं हो, धमकियां नहीं हो। कई बार आपको अच्छी तरीके से पता है कि वहां का जो प्रिंसिपल होता है, जो हेड होता है, वो जनरली ये कह देता है देखो ऐसे करो, उसके लिए इस प्रकार का माहौल बनाता है ताकि वो मजबूर हो जाए, इस प्रकार के क्रिएटिविटी पैदा करता है, इस प्रकार का आ, सोच रखता है, इस प्रकार का उसको काम देता है, इस प्रकार से उनको ड्यूटी देता है।
इस प्रकार की कोई कमेटी का मेंबर बना देता है, जो महिला के लिए संभव नहीं होगा, ये काम करना पड़ेगा। करना पड़ेगा, नहीं करोगे मैडम कार्रवाई कर देंगे आपके विरुद्ध। सीधी सी बात, उसके अंदर भय पैदा किया जाता है, उसके प्रतिकूल व्यवहार किया जाता है, उसके व्यवहार के स्वास्थ्य को, सुरक्षा को, उसकी मेडिकल फैसिलिटीज को यदि ध्यान में नहीं रखा जाता है तो ये माना जाएगा कि उल्लंघन हो रहा है, वो कर रहा है। ये सेक्शन थ्री में पोस्ट की बात है, ये सेक्शन थ्री है, यदि आपको याद रहे तो रखना, नहीं तो कोई ऐसा जरूरी नहीं है। प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल हैरेसमेंट की बात जो है वो इसके अंदर है। अब मैं बहुत सिंपल बातें आपसे इससे आगे बहुत तेजी से मैं बात करूंगा, अभी इतना सिंपल चलूंगा तो मैं पूरा नहीं कर पाऊंगा ये टॉपिक भी, और टाइम भी खासा हो रहा है, मेरे को निर्देशों के हिसाब से ज़्यादा हो रहा है, इसलिए मैं अब मैं एक सिंपल बात, अब एक बात करूं मैं आपसे, ये सब लॉ का मूल कार्य और कैसे काम करता है। तो मैं जहां पर ऐसे कार्यस्थल जहां पर दस लोग काम करते हैं, दस लोग का मतलब महिलाएं दस नहीं, कई बार ये होता है दस महिलाएं नहीं, भले एक भी महिला नहीं है, उन वर्किंग पैलेस पर जहां वर्किंग पैलेस है उन वर्किंग पैलेस पर एक कमेटी बनेगी जिसको कहेंगे इंटरनल कंप्लेंट कमेटी, आईसीसी बनाएंगे। ये कानून कहता है, ये सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था, क्लियर बात है, मैं बात वही कर रहा हूं। जो नियोजक है वो अपनी एक लिखित रिपोर्ट के आधार पर एक लिखित ऑर्डर जारी करेगा, चाहे वो प्राइवेट है मैंने आपसे कहा, चाहे वो गवर्नमेंट है, कोई फर्क नहीं पड़ता। वो एक अपना ऑर्डर निकालेगा और उसके तहत इंटरनल कंप्लेंट कमेटी बनाएगा, आंतरिक परिवाद समिति। इसको मैं आप कहें तो हिंदी में लिख देता हूं, इंटरनल आंतरिक परिवाद समिति बनाएगा। किसके लिए बना रहा है? किसी महिला के साथ यदि कोई हैरेसमेंट होता है तो महिला उनकी अपनी बात जो है वो इस कमेटी को कहेगी, वो अपनी रिपोर्ट यहां देगी, वो लिखित में यहां कहेगी सब मेरे साथ ऐसा हुआ है, मेरे वो यहां का जो कर्मचारी है, देखिए वो महिला वहां काम कर रही है कि नहीं कर रही है कोई जरूरी नहीं है। कॉलेज के अंदर यदि महिला वर्किंग कर रही है जरूरी नहीं वो पढ़ रही है तो भी है, उसके साथ वहां पर कुछ होता है, उस जगह पर कुछ होता है तो वो इंटरनल कंप्लेंट कमेटी उस रिपोर्ट को देखेगी। और इस इंटरनल कंप्लेंट कमेटी का जो विद्यार्थियों पीठासीन अधिकारी होगा, जो इसका अध्यक्ष होगा, वो आपको बता देता हूं, पीठासीन अधिकारी जो होगा वो हंड्रेड परसेंट वुमन होगी, उसमें कहीं भी शक नहीं होगा। आप कहोगे साहब अभी तो आप कह रहे थे वहां पर महिला नहीं हो, तो मैं आपको बता दूं पास से बुलानी पड़ जाए, मगर सीनियर जो वरिष्ठ है वहां पर वो वरिष्ठ महिला होगी यदि है तो, और नहीं है तो भले ही दूसरी बनाओ, मगर इसकी इंटरनल कंप्लेंट कमेटी की जो मुखिया होगी वो महिला ही होगी, वो कभी भी पुरुष नहीं बनाया जाएगा। यदि पुरुष बना देगा तो फिर तो आपको पता ही है इस कमेटी के, आ, मैं नहीं कहता सब ऐसे होते हैं, मगर आ, फिर रिपोर्ट प्रभावित होती है, ऐसा मानना है, है ना। लॉ ये मानता है, ये लॉ कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं। जहां पर लॉ की बात करूंगा मैं वहां केवल और केवल लॉ की बात करूंगा, दूसरी बात नहीं। दूसरी बात मैं आपको बता देता हूं, इसमें दो सदस्य होंगे, जो वहाँ के कार्मिक होंगे, जो वहाँ कार्मिक हैं उनमें से दो सदस्य होंगे। ये एक महिला हो, जहाँ तक संभव हो एक महिला हो, यदि महिला नहीं है तो कोई बात नहीं, मगर उस दो सदस्यों को यह ध्यान रखना पड़ेगा कि वो महिलाओं के बारे में कानून की जानकारी रखता हो, वो उनके बारे में सामाजिक कार्य कर चुका हो, ऐस, इस प्रकार का वर्क कर चुका हो, कई लीगल कॉन्सेप्ट में इस प्रकार पूर्व अभ्यास रखा हो, और सरकार इनको ट्रेनिंग भी देती है, मेंबर्स को बुलाकर ट्रेनिंग भी देती है। गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि वो उनको ट्रेनिंग दे, ये सरकार का कर्तव्य है इस कानून के अंदर कि वो ट्रेनिंग दे। दो सदस्य होंगे जिसमें एक महिला हो, एक सदस्य इसमें और होगा जो बाहर का होगा, एनजीओ का होगा, कोई भी एनजीओ का जो जनरली महिला हो, और ऐसा एनजीओ जो वास्तव में कोई संस्था जो महिलाओं को लेकर खासतौर से काम कर रही है, उस महिला की होगी, लैंगिक मुद्दों से सुपरिचित होगा, वो ही होगा। विद्यार्थियों, इन कमेटी के इन मेंबर्स का कार्यकाल तीन वर्ष से ज्यादा नहीं होगा, थ्री इयर्स होगा। और आपको जानकारी के लिए बता देता हूँ, इन लोगों के ट्रेनिंग होगी, इन लोगों के लिए ये मेंबर जो बाहर से आएगा इसके लिए दो सौ रुपये पर डे के हिसाब से डीए दे होगा, और जो वहाँ आएगा उस आने के दौरान रेलवे टिकट थ्री एसी के साथ वातानुकूल एसी की टिकट दे होगी। ये नियमों में प्रावधान है, रूल्स में लिखा हुआ है, ये एक्ट में नहीं है, रूल्स में लिखा हुआ है। उनके लिए पूरी व्यवस्था होगी, टाइम टाइम पर इसकी कमेटी की बैठकें होगी। मामला कोई इसके पास आता है तो इस पर वो विचार करेगा और नब्बे दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट देगा, प्रदान करेगा और उसी रिपोर्ट के आधार पर कार्रवाई होगी। मैं आपको ये बहुत अच्छी तरीके से बता देता हूँ, ये ऐसे काम करती है। ये आपको जानकारी के लिए बता देता हूँ, ये कमेटी वही होती है जहाँ वर्किंग पैलेस पे दस लोग होते हैं। मान लीजिए एक ये मामला है कि कहीं पर दस मेंबर नहीं है, छोटी है, तो वहाँ पर महिला कहाँ पर रिपोर्ट दर्ज करवाएगी, उसके लिए एक होती है लोकल कंप्लेंट कमेटी, स्थानीय परिवाद समिति एक बनाई होती है, स्थानीय, ये बहुत जरूरी चीज है, परिवाद समिति। ये सेक्शन भी ध्यान रखो तो बेटा बहुत अच्छा रहेगा। यह है सेक्शन फोर। इस कमेटी का गठन करेगा जिला कलेक्टर, जिलाधीश, जिला मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अपनी अधिसूचना से इस कमेटी का गठन करेगा। सेक्शन सिक्स कह रहा है, सेक्शन फाइव कह रहा है। सेक्शन सिक्स जो है वो इसके गठन की बात करता है। गठन कैसे होगा इसके अंदर एक पीठासीन अधिकारी होगा, वो महिला होगी। क्लियर बात है, महिला होगी, सामाजिक क्षेत्र के अंदर प्रख्यात या प्रतिष्ठित रूप से काम करने वाली कोई महिला। इसकी जो पीओ होगी वो वुमन होगी, महिला होगी। हंड्रेड परसेंट ये बात ध्यान रखना है, वो महिला ही होगी जो सामाजिक क्षेत्र में प्रतिष्ठित कार्य कर चुकी हो, महिला वहां डिस्ट्रिक्ट। और ये आप देखिए, ये कमेटी किस स्तर पर होगी, तो ये ध्यान रखना है, ये जिला स्तर पर होगी। इसका काम क्या है आप कहोगे साहब? इसका काम यह है कि जो यहां जहां इंटरनल कमेटी नहीं बनी हुई है, कंप्लेंट कमेटी, उनके लिए ये काम करेगी, वहां ये रिपोर्ट दर्ज करेगी। आप समझ आ रही है मेरी बात? अब मैं आपको एक बहुत सिंपल बात बताऊं, मान लीजिए दस नहीं तो वो कहां करेंगे, फिर यहां करेगी। मान लीजिए मैं आपको एक सिंपल, ये कमेटी किसने गठित की? नियोजक ने, जो कंपनी का मालिक है, जो प्रबंधक है, जो पर्यवेक्षण है, जो सुपरवाइजर है, उसने बनाई इस कमेटी को। और यदि वही सेक्सुअल हैरेसमेंट करता है तो वो महिला रिपोर्ट कहां देगी? यहां देगी। ये तो उसकी बनाई हुई है। और आप अच्छी तरीके से जानते हैं, जब कत्ल का फैसला कातिल ही करेगा तो फैसला क्या होगा? इसलिए उस नियोजक के विरुद्ध यदि किसी प्रकार की कंप्लेंट करनी हो तो उस महिला को लोकल कंप्लेंट कमेटी में करेगी, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिलाधीश द्वारा बनाई गई कमेटी में करेगी। और उस कमेटी के अंदर एक अध्यक्ष होगी, एक सदस्य जो होगा, विद्यार्थियों मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, वो किसी तहसील लेवल, जिला बड़ा है, तहसील, ब्लॉक, नगरपालिकाएं जो हैं, उस नगरपालिका, तहसील या ब्लॉक लेवल का कोई भी एक महिला कार्मिक होगी, वुमन होगी, लोकल लेवल की, वहां पर जो स्थानीय लेवल की कोई वुमन होगी वो उसको मेंबर बना देगा, वो कर्मचारी होगी, है ना, उसको बना देगा। दो सदस्य जो इसके अंदर और होंगे, वो सदस्य विद्यार्थियों किसी संगठन या ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए लोग होंगे। जनरली उसमें एक महिला होनी चाहिए, एक बात ध्यान रखा जाएगा, दोनों में से एक महिला होनी चाहिए। और जो एनजीओ वगैरह से डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जुड़ा हुआ है उनको ये मेंबर बनाएंगे, नाम निर्दिष्ट होंगे, है ना, ये ये भी नाम निर्दिष्ट होगा, ये भी नाम निर्दिष्ट होंगे, नाम निर्दिष्ट नॉमिनेट होंगे भी, इनको आपको मेंबर बनाया जाता है। और जब भी वो सदस्य यहाँ डिस्ट्रिक्ट लेवल पर लोकल कंप्लेंट कमेटी के अंदर भाग लेने के लिए आएगा तब ढाई सौ रुपए उसको डीए दे होगा। और इसके साथ मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, उस व्यक्ति को थर्ड एसी का किराया, थर्ड एसी में सुपर देखिए आप फैसिलिटी वो होगा। जनरली उसमें एक सदस्य लॉयर होना चाहिए। और यह भी लिखा हुआ है कि इस दोनों सदस्यों में एक महिला हो जो या SC, ST, backward class, minorities, इससे रिलेटेड होनी चाहिए।
वो जो दोनों सदस्यों में से जो एक महिला होगी वो इस कैटेगरी की होनी चाहिए, इसमें से आनी चाहिए, ताकि एक न्याय हो सके। अगली बात मैं आपको बता देता हूं, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर महिला बाल विकास अधिकारी होता है, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिले के सामाजिक कल्याण जो अधिकारी होता है, सोशल वेलफेयर का या जो महिला बाल विकास का जो ऑफिसर होता है, वो विद्यार्थियों इसका पदेन सदस्य होगा, वो इसका पदेन सदस्य होगा। और इस प्रकार से ये कमेटी बन जाएगी। और ये कमेटी के सदस्य भी तीन वर्ष के लिए होंगे। तीन वर्ष बाद इस कमेटी को वापस री ऑर्गेनाइज कर दिया, वो बना दिया जाएगा, निर्मित कर दिया जाएगा, वो बनती रहेगी। और ये जिलाधीश बनाएगा, ये नियोक्ता बनाएगा। इसमें ये मेंबर होंगे, देखिए एक और तीन मेंबर। इसके अंदर देखिए एक अध्यक्ष, एक, चार और पांच, पांच सदस्य committee, total five and total four. Okay, मेरे ख्याल से यहां प्रॉब्लम आपको नहीं आनी चाहिए। इसकी जो संरचना है, इसका जो स्ट्रक्चर है कि यह कैसे बनेगी, ये विद्यार्थियों सेक्शन सेवन है संरचना, और इसका जो गठन है वो सेक्शन ये है, स्ट्रक्चर ये है। यदि आपको याद रहता है तो ठीक है, और नहीं रहता है तो ऐसा कुछ है नहीं। ध्यान रखना यह है कि यदि महिला का सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है तो लोकल लेवल पर इंटरनल जो वर्किंग पैलेस है उसकी इंटरनल कमेटी होगी, वो रिपोर्ट वो वहां पर परिवाद देगी। और यदि मान लीजिए दस से कम कार्मिक हैं तो वहां पर या नियोक्ता के विरुद्ध ही कोई कंप्लेन करनी हो तो लोकल लेवल पर बनी हुई कमेटी में करेंगे। ये एक खास बात है। दूसरी बात मैं आपको याद रहे तो आपको याद रखनी है, ये जो कमेटियां होती है ये जुडिशियल अथॉरिटी रखती है, बहुत महत्वपूर्ण होती है, सिविल राइट्स रखती है। जैसे सिविल कोर्ट के पास न्यायालय के जो अधिकार होते हैं उन्नीस सौ आठ के एक्ट के तहत जो प्राप्त होते हैं, वैसे इनके पास एक्ट होते हैं। ये कमेटी किसी भी व्यक्ति को नोटिस जारी कर सकती है, उनसे पूछताछ कर सकती है, उन्हें बुला सकती है, उनके विरुद्ध समन जारी कर सकती है। ये एक प्रकार से एज ए कोर्ट बहुत पावरफुल होती है कमेटी, बहुत पावरफुल होती है। मैं आपको बता देता हूं, यदि लॉ के अंदर या उन नियमों के तहत वहां पर नियोक्ता ने यह तय नहीं किया है कार्रवाई कैसे होगी, तो उस कार्रवाई का निर्धारण भी ये कमेटी करेगी कि इस पर के विरुद्ध कार्रवाई कैसे होगी, उस एक्यूज्ड के विरुद्ध जो उस पर आरोप लगाए गए हैं उस प्रत्यार्थी के विरुद्ध किस प्रकार से कार्रवाई होगी, यह भी तय करेगी। अब मैं आपसे सिंपल सी बात थोड़ी सी बता देता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। कंप्लेन कैसे होगी, इस कमेटी के अंदर कंप्लेन करने का तरीका क्या है, भूलना मैंने कहा ना, <coughs> परिवाद कैसे आएगा। <coughs> किसी भी महिला के साथ इस प्रकार का कोई काम होता, कौन लाएगी परिवाद विद्यार्थियों? महिला लाएगी। तो उस महिला को तीन माह के अंदर यह शिकायत करनी है। कितने महीने में? यूं नहीं है। तनुश्री दत्ता ने कहा ना, नाना पाटेकर ने दस साल पहले मेरे साथ ऐसा किया था, मी टू।
दर्द हुआ ही नहीं उस समय, दस साल बाद हो रहा। शर्म आनी चाहिए। हम्म? महिलाओं के लिए, ऐसी महिलाओं के कारण मैं आपको बता देता हूं, महिला को लोग जनरली ये ऑब्जेक्शन करते हैं कि ये गलत है। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो झूठे मामले दर्ज करवाते हैं, झूठे परिवार डलवाते हैं, झूठे आरोप लगाते हैं ताकि लोगों को पैसे ऐड सके, मानहानि कर सके, डिग्निटी खराब कर सके। ऐसी कुछ महिलाएं होती है। जो महिलाएं नहीं होती है वो कुछ और होती है, मगर उसके कारण पूरा का पूरा नारी समाज बदनाम होता है। हमारी बहन, बेटी, माँ, बुआ, मासी सब बदनाम होते हैं। क्यों? उन लोगों के कारण कि यार ये तो ऐसा ही झूठा होता है। जबकि ऐसे लोगों की संख्या ज्यादा नहीं है, उनका प्रभाव ज्यादा है। वो रात और दिन धंधे में लगी हुई, इस बिजनेस। हजारों लोग केस देख लीजिए आप, एनसीआरबी के रिकॉर्ड देखिए आप, मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि इसके अंदर तो आ, आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि एक सौ छियासठ में बाउंडेड है बंदा, ऐसे ऐसे तो, तो वो तो एफआईआर दर्ज करनी है। रिजल्ट क्या निकलता? कुछ नहीं निकलता, कोई इसमें विटनेस नहीं होते। स्टार्ट में थोड़े बहुत पैसे देते तो ठीक है, नहीं देते तो मामला चलता है, और चलता है तो क्या है, विटनेस नहीं होता है, छूट जाता है। आपके पास साक्ष्य, यदि उसके साथ कुछ होता ही नहीं है, साक्ष्य कहां से आएंगे? और आजकल तो मैं आपको बता दूं, 2013 में तो जो इंडियन पेनल कोड के अंदर तीन सौ पचहत्तर, छिहत्तर और चौवन जो बदला है, उसके बाद तो विद्यार्थियों मैं आप बता दूं, मंगल ग्रह पर बैठी हुई महिला कोई आरोप लगा दे कि मेरे साथ धरती पर कल हो गया तो हो गया, कोई इलाज। This big mistake. इसके कारण पूरा जो एक हमारा ह्यूमन बीइंग जो कॉन्सेप्ट है, जो महिला के लिए जो राइट्स मिलने चाहिए, उन लोगों के कारण इस प्रकार के, और वो लोग मीडिया में कौन से योग्य लोग हैं वो मुद्दा बना देते हैं। किसानों का मामला था, मीडिया ने तीन दिन नहीं चलाया, और एक पता नहीं वो कोई रिया रिया कोई मैं नहीं जानता ज्यादा, हर चैनल पर ये आज गई है, आज गई है, वहां पर आज गई है, रात को कंबल ओढ़ के सोई थी, नीचे सोई थी, रात को ये खाया था, दाल में नमक कम था। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। जब लोकतंत्र का चौथा स्तंभ खराब हो जाता है और अपने आप में बिक जाता है और गलत काम करने लग जाता है, तब ये रिजल्ट होता है। मैं किसी का आलोचना ही करना चाहता, मेरी आदत नहीं है, मगर मैं हूं ही ऐसा कि बोले बिना रह नहीं सकता, इसलिए बोल देता हूं। मगर सब जानते हैं, बोलने की कहां जरूरत है, ये आप नहीं जानते ऐसा भी नहीं है।
मगर हमारे पास इतनी कैपेसिटी होनी चाहिए कि हम इस बातों को कहें। तीन महीने के अंदर महिला को अपनी रिपोर्ट देनी है। कहां देनी है? या तो वो आईसीसी में देगी, और यदि आईसीसी नहीं है तो एलसीसी में देगी। क्लियर? लोकल कंप्लेंट कमेटी में देगी या फिर इंटरनल कंप्लेंट कमेटी के अंदर अपनी एक रिपोर्ट दे देगी। इसमें यदि इस विशेष परिस्थितियां हैं तो तीन महीने में छूट भी दे सकती है। वो कमेटी चाहती है कि वास्तव में महिला के पास ऐसी स्थिति रही कि वो तीन महीने में अपनी रिपोर्ट दर्ज नहीं दे गई, इसके पीछे कोई विशेष कारण था, ब्लैकमेलिंग चल रही थी और कुछ था, दबाव था, ऐसा कुछ उस कमेटी को लगता है, तो कमेटी के पास ये राइट है कि वो उसे विशेष छूट भी दे सकती है, ऐसा कर सकती है। मैं आपको बता दूं ये प्रावधान। अगली बात, ये कमेटी के पास रिपोर्ट आते ही कमेटी सबसे पहला काम ये करेगी, मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं, कमेटी का पहला काम ये होगा कि वो सुलह करवाएगी, समझौता करवाएगी, दोनों को ही बुलाएगी, कहेगी भाई, और महिला का खास ध्यान रखेगी उसकी एप्लीकेशन में। महिला कहती है कि भाई ने मना दो, ऐसा ये रुलेगा, तो उस पर मैं आपको बता दूं व्यथित महिला के अनुरोध पर यह कमेटी उनमें सुलह करवाएगी। मगर ध्यान रखें इस सुलह के अंदर कहीं भी धनीय समझौता नहीं होना चाहिए, पैसे का लेन देन नहीं होना चाहिए। महिला को कहे धन धरा दो इतना रुपया, ये पैसा लेन देन धनीय समझौता कहीं भी स्थिति में नहीं होना चाहिए, किसी भी स्थिति में रुपये का लेन देन नहीं होना चाहिए, क्योंकि धंधा हो जाए। देखिए पता सबको है, पार्लियामेंट में भी है, मगर वो भी झूठ बोलते हैं, पता वहां भी है कि गलत होता है। यह समझौता नहीं होना चाहिए इस प्रकार। और यदि हो जाता है तो उस समझौते को अभिलिखित किया जाएगा और दोनों को साइन करना पड़ेगा और दोनों को एक एक प्रतियां दी जाएगी कि यह मामला निपट चुका है, आप इस मामले पर किसी प्रकार का कोई गड़बड़ नहीं करोगे, और यदि आगे नई मामला है तो नहीं आ जाएगा, उसमें तो कुछ है नहीं। मान लीजिए सुलह नहीं होती है तो क्या होगा, इन्वेस्टिगेशन होगा, जांच शुरू करेगी। अब जांच प्रक्रिया की बात करते हैं, जांच प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, दोनों को ही सुनवाई का अवसर दिया जाएगा। इस जांच की प्रक्रिया में छह प्रतियों में इसको रखा जाएगा और विद्यार्थियों यदि लोकल कंप्लेंट कमेटी या इंटरनल कंप्लेंट कमेटी किसी व्यक्ति को सिद्ध दोष पाती है या दोषी पाती है तो उस व्यक्ति के विरुद्ध मैं आपको बता देता हूं अनुतोष प्रतिकर का एक नोटिस जारी कर सकती है, जुर्माना कर सकती है जो पचास हजार रुपए तक हो सकता है, और रिपीट है तो लाख रुपए तक, दोबारा में डबल हो जाएगा, लाख रुपए तक का जुर्माना कर सकता है और ये कंप्लेंट चलेगा। ये जो जांच प्रक्रिया है ये मैं आपको बता दूं नब्बे दिन के अंदर पूरी होनी चाहिए, नाइंटी डेज के अंदर कंप्लीट हो जानी चाहिए। टाइम है, मैंने कहा टाइम बाउंडेड प्रोसेस कहा था सुप्रीम कोर्ट ने विशाखा गाइडलाइन के अंदर, टाइम बाउंडेड नब्बे दिन के अंदर यह प्रोसेस पूरा हो जाना चाहिए। विद्यार्थियों एक बहुत ही सिंपल बात बताना चाहता हूं, जांच प्रक्रिया के दौरान जांच प्रक्रिया के दौरान क्या होगा, मामला जब तक लंबित है उस समय तक महिला के पास में बहुत विशेष अधिकार है। बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहा हूं, सेक्शन 12 के अंदर यह प्रावधान है, लंबित मामला होगा तब तक महिला के पास यह राइट होगा कि महिला अपनी मर्जी से एप्लीकेशन डालेगी कि या तो मेरा ट्रांसफर कर दो या प्रत्यर्थी का ट्रांसफर कर दो, यहां से निकाल दो इसको, और कमेटी के कहने पर नियोक्ता उसका ट्रांसफर करेगा दूसरी जगह पर। यदि वो कहती है कि इस लड़के, इस आदमी को निकाल दो तो आदमी चला जाएगा, वो कहती है नहीं मैं यहां सुरक्षित नहीं हूं, मेरे विरुद्ध कुछ गलत हो सकता है, तो उसका ट्रांसफर कर दिया जाएगा। समझ रहे हैं? कई मास्टरनियां तो यहीं मर जाती है, अपनी ट्रांसफर कराने के लिए कह देती है इसने मेरे मेरे को नजर, बुरी नजर से देखा, इंटरनल कमेटी सहिष्णुति कर देगी, नियोक्ता ऊपर से ऑर्डर कर देगा कि आपका ट्रांसफर बाड़मेर से सीकर किया जाता है, जोधपुर किया जाता है, चलो जाओ खत्म। मगर नहीं, मिसयूज नहीं होना चाहिए, कानून में लैक्वेना होता है, मिसयूज करना मानवीय भूल है, गलतियां हैं, अमानवीय सोच है जो करवाए। दूसरी बात, यदि महिला ये चाहती है, मेरी बात बहुत अच्छी तरीके से, महिला ये चाहती है कि उन्हें छुट्टी दी जाए तो मैं आपको बता दूं तीन महीने की विशेष अवकाश मिल सकता है। लंबित के दौरान महिला चाहे तो स्थानांतरण करवा सकती है या उस प्रत्यर्थी का करवा सकती है उसके कहने पर, या वो लीव, स्पेशल लीव की अवकाश बात कर सकती है, स्पेशल लीव दी जा सकती है। और कितने महीने? तीन महीने, थ्री मंथ्स। और आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं विद्यार्थियों, याद रहे तो याद रखना, तीन महीने के अवकाश में उसे पूरा वेतन मिलेगा और अन्य अवकाश जो उनको मिलते हैं वो तो मिलेंगे ही, उनमें ये कटौतियां नहीं करेगा। ये स्पेशल अवकाश होगा जो महिला ले सकती है। और महिला को यदि कोई विशेष राहत देनी हो तो लंबित प्रकरण के, ये सब कुछ लंबित प्रकरण के दौरान होगा, खत्म होने के बाद नहीं कि हमें तीन महीना दे दो मैं वो केस कियो ना, नो नो नो, लंबित है। या फिर महिला को किसी प्रकार का पैसा है, कुछ ऐसी कोई जरूरत है तो नियोक्ता कहेंगे भाई इसको एक महीने का एडवांस दो। बहुत फिजिकली ये बहुत टेंशन में है, डॉक्टरी मेडिकल खर्चा चाहिए, साइकोलॉजिस्ट से ये सलाह ले रही है, इनका दिमाग बहुत खराब हो रखा है, खराब तो हो ही रखा है जिसमें तो कोई शक ही नहीं है। तो ये कमेटी अपनी पूरा होने के बाद में दस दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट देगी। मेरी बात बहुत अच्छी तरीके से, अब वापस जा रहा हूं, ये लंबित पूरा हो गया, लंबित के बाद में ये कमेटी अपनी रिपोर्ट देगी। कितने दिन में? खत्म होने के बाद में विद्यार्थियों दस दिन में ये जांच पूरी होने के बाद, जांच पूरी होने के बाद टेन डेज। सेक्शन कह रहा, सेक्शन थर्टीन साफ साफ लिख रहा, ऐसा करेगा। और यदि इसके अंदर रिपोर्ट के अंदर प्रत्यार्थी दोषी है, हो सकता है जिस पर महिला ने आरोप लगाया वो दोषी है, सिद्ध दोष पाया जाता है, तो उनके विरुद्ध सेवा नियमों के तहत कार्रवाई करने का कमेटी कहेगी। सस्पेंड करना और कुछ नोटिस पकड़ाना, कारण बताओ, उसको धिक्कारना, सामाजिक कार्य करना, ऐसा धंधा किया, सौ पौधे लगा, सफाई कर, कल झाड़ू निकालेगा पूरे कॉलेज का। इस प्रकार का उसके विरुद्ध कार्रवाई कर सकते हैं और सर्विस रूल के तहत भी कर सकते हैं। और यदि कंप्लेंट कमेटी को लगता है कि इस पर तो एफआईआर होनी चाहिए तो थाने भेज देंगे पुलिस अधिकारी को, एफआईआर हो जाएगी। और यदि मान लीजिए मामला झूठा है, जुर्माना करती है तो जुर्माना वसूलेंगे, सीधी सी बात है। और आपको बता दूं किसी प्रकार का जुर्माना होगा तो वो भू राजस्व की तरह वसूली होगी, उसकी वेतन से कटौती होगी, और वो नौकरी छोड़ चुका है तो भू राजस्व की तरह वसूली होगी उसकी। ये थोड़ा सा ध्यान रहे तो रखना। मगर यदि कोई महिला ही मिथ्या आरोप लगा देती है, रिपोर्ट में एक्यूज्ड है तो बात अलग है, मान लीजिए उसने ही मिथ्या आरोप लगाए, मे बी पॉसिबल, संभव सब कुछ है, तो सेक्शन 14 ये कह रहा है कि वो कमेटी जो है कौन सी, चाहे इंटरनल कंप्लेंट कमेटी हो चाहे लोकल कंप्लेंट कमेटी हो, उसकी सहिष्णुति पर, उनकी रिपोर्ट पर उन महिला के विरुद्ध कार्रवाई होगी। और यदि रीति नहीं है तो जो रीति वो तय करेगी, सर्विस रूल में ऐसा प्रावधान नहीं है, तो जो कमेटी रिपोर्ट देगी उसके आधार पर उस महिला के विरुद्ध कार्रवाई होगी। इसलिए मिथ्या रिपोर्ट भी एक प्रकार का अपराध है, उनके विरुद्ध भी कमेटी रिपोर्ट दिलवा कह कर सकती है। अगली बात, महिला के लिए सेक्शन 15 के अंदर प्रतिकर देने की बात है। यदि महिला को कोई आघात पहुंचा है, पीड़ा पहुंची है, यातना पहुंची है, शारीरिक रूप से भावनात्मक रूप से नुकसान हुआ है, कोई हानि हुई है, कोई व्यय हुआ है, हैसियत खराब हुई है, या कोई साध्यता, कोई और रीजन है, तो ऐसी रीजन के अंदर उसको विद्यार्थियों तुरंत प्रतिकर भी, कुछ पैसा प्रतिकर भी देने की बात कमेटी कह सकती है सेक्शन 16 के तहत, सॉरी सेक्शन 15 के तहत। सेक्शन 16 के अंदर विद्यार्थियों मैं आपको बता देता हूं, इस बात की रिपोर्ट है कि यह कंप्लीटली रिपोर्ट को गोपनीय रखा जाएगा। किसी प्रकार से कमेटी अपनी रिपोर्ट को महिला से रिलेटेड जो है, प्रत्यार्थी और दोनों से रिलेटेड जो है वो अंतर वस्तुओं को और कार्रवाइयों का प्रकाशन नहीं करेगी, ना किसी को कहेगी, आउट नहीं करेगी। और यदि कोई आउट करती है तो मैं आपको बता देता हूं, उस मेंबर पर जिसने ऐसा किया है पांच हजार रुपया जुर्माना होगा।
नहीं करना चाहिए। और कर दे, कोर्ट ने भी यही कहा था। देखिए कानून वही बना है, नया कुछ नहीं बना है, मगर कानूनी रूप आ गया है, लॉ बना दिया गया है, बाध्यकारिता आ गई है, ऐसा करना पड़ेगा। अगली बात, यदि मान लीजिए इनको कहीं अपील करनी हो अपने विरुद्ध, तो मैं आपको बता दूं किसी न्यायालय या अधिकरण के अंदर ये 90 दिन के अंदर अपील कर सकते हैं। डिसीजन के बाद विद्यार्थियों, मैं जानकारी के लिए कहना चाह रहा हूं, ये अपील करना चाहें तो अपील कर सकते हैं, और अपील करने का जो टाइम है वो अपील का टाइम है 90 डेज। 90 दिन के अंदर ये कोई दोनों में से कोई भी यदि असंतुष्ट, मान लीजिए व्यथित महिला यदि लगता है कि ये फैसला सही नहीं है कमेटी की, तो वो कर सकती है। और यदि मान लीजिए प्रत्यर्थी को लगता है, उस पुरुष को लगता है जिस पर आरोप लगाया गया, उनको लगता है कि वो भी अपनी अपील कर सकता है, और वो किसी न्यायालय में जो प्रथम श्रेणी का मजिस्ट्रेट होगा वहां पर सुनवाई होगी। और मैं आपको बता दूं ये कंप्लीटली असंज्ञेय अपराध है, पूरी तरीके से यहां कोई गिरफ्तारी, अरेस्टिंग वरेस्टिंग कुछ नहीं होगी, उन पर मुकदमा चलेगा। और जिस लॉ के तहत मुकदमा, जिस रिपोर्ट के आधार पर जो मुकदमा आगे कोर्ट उस पर डिसीजन करेगा, वो उसके तहत उस पर सजा हो जाएगी। यहां कोई सजा नहीं है, यहां सजा है वो मैंने कहा ना धिकदंड है, कोई काम करवाना है, जुर्माना है, ऐसा कर सकती है कमेटी। कमेटी जेल नहीं भेजती है, सिविल अधिकारिता प्राप्त होती है, सिविल अधिकारिता होती है। जबकि यदि कोर्ट में मामला चला गया या अधिकरण में चला गया, ट्रिब्यूनल बने होते हैं। ट्रिब्यूनल का मतलब मैं आपको बता देता हूं, जैसे अपने जयपुर में बना हुआ सेट, कैट सेट ये बने हुए हैं ना, ट्रिब्यूनल, प्रशासनिक ट्रिब्यूनल बने हुए हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल बने हुए हैं, स्टेट लेवल और सेंट्रल लेवल के, वहां भी ये मामला ले जा सकते, अपील कर सकते हैं, सीधा नहीं जाता है। कंप्लेंट कमेटी की रिपोर्ट या इंटरनल कंप्लेंट कमेटी या लोकल कंप्लेंट कमेटी की जो रिपोर्ट है वो वहां पर वो डाल सकते हैं, कह सकते हैं, ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, और 90 दिन के भीतर विद्यार्थियों ये उनको करना पड़ेगा। इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, नियोजक का यह कर्तव्य है कि वो महिला को सुरक्षित सुरक्षा प्रदान करे और सुदृश्य जगह पर, अच्छी जगह पर पूरी की पूरी इस इंटरनल कंप्लेंट कमेटी की जो आ, है मेंबर्स हैं उनका नाम, उसके फोन नंबर पूरे के पूरे लिखेगा, अच्छे तरीके से लिखेगा, समझ में आए वैसे लिखेगा और बहुत अच्छी तरीके से काम करेगा। नियमित रूप से कार्यशालाएं आयोजित करेगा, आईसीसी की कार्रवाई के बारे में जो इंटरनल कंप्लेंट कमेटी है उनके गतिविधियों को ऑब्जर्व करेगा, देखता रहेगा। और यदि कोई महिला को मुकदमा दर्ज कराना है तो इंडियन पेनल कोड के तहत जो तीन सौ भले तीन सौ चौवन में करवाती है, तीन सौ चौवन में ही मामला होगा, या फिर मान लीजिए उसके साथ में कहीं इंसल्ट हुई है तो फिर 509 लगेगा, 509 354 के तहत वो मामला भी दर्ज करवाना हो तो उसका सहयोग करेगा। सेवा नियमों के तहत उसे कदाचार का दोषी मानेगा, सीधी सी बात है, कदाचरण का दोषी है, ये गलत आचरण है, इसलिए गलत आचरण का दोषी मानेगा और विद्यार्थियों इस रिपोर्ट को मॉनिटर करने का काम भी करेगा। इसके साथ मैं आपको बता दूँ, जिला अधिकारी का यह कर्तव्य है कि वो लोकल कंप्लेंट कमेटी की जो रिपोर्ट है उसको मॉनिटर करेगा और जानकारी सर्जित करने के लिए एनजीओ वगैरह को भी ये कहेगा कि कई महिलाओं के साथ कहीं पर ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसको लेकर भी वो एनजीओ वगैरह को भी काम देता है, उनकी रिपोर्टों को ध्यान में रखता है और इस प्रकार की बातों को सुनने का जिला अधिकारी का कर्तव्य है। साथ में स्टेट गवर्नमेंट को भी ये काम रहेगा और ये कमेटी अपनी, मैं आपको बता देता हूं, एक रिपोर्ट बनाएगी वार्षिक, और वार्षिक रिपोर्ट जो है वो आईसीसी जो है वो अपनी रिपोर्ट को और एलसीसी जो है वो अपनी रिपोर्ट को मैं आपको बता देता हूं डीएम को देगी, दोनों ही डीएम को देगी, चाहे वो लोकल कंप्लेंट कमेटी है और चाहे इंटरनल कंप्लेंट कमेटी डीएम को देगी। डीएम की रिपोर्ट स्टेट गवर्नमेंट के पास में भेज दी जाएगी और इसके अंदर साफ साफ होगा कि आपने कितने मामले आए, कितने दिनों में नब्बे दिन में निपटाए, कौन से मामले ऐसे रहे जो नब्बे दिन में आप नहीं निपटा पाए, जो फिक्स टाइम के अंदर नहीं निपटा पाए, इस बारे में पूरी की पूरी जानकारी उस अपनी वार्षिक रिपोर्ट के अंदर देना पड़ेगा। सरकार अपने आंकड़ों को अपने पास में रखेगी। सूचना मांगने पर किसी प्रकार के आंकड़ों का या अभिलेखों का निरीक्षण करना हो तो गवर्नमेंट राज्य सरकार कर सकती है, और यदि कोई व्यक्ति इनमें से किसी का पालन नहीं करता है तो उस पर जुर्माना करने का भी अधिकार है, पचास हजार रुपए तक जुर्माना किया जा सकता है। और न्यायालय ऐसे मामलों पर चाहे तो संज्ञान भी ले सकता है, जो प्रथम श्रेणी का मजिस्ट्रेट होगा वो इस पर संज्ञान ले सकता है। और इस कानून से रिलेटेड नियम बनाने का अधिकार है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को है, जो सेक्शन 29 कहता है। विद्यार्थियों, मेरे ख्याल से मैं जो बात कर रहा था और आपको आज समझा रहा था वो मामला यह था कि भंवरी देवी प्रकरण और भंवरी देवी की समाज में क्या then रही। आप समझिए, एक प्रकरण, एक मामला जो कैसे एक महिला के प्रति समाज का कू करते और हाई कोर्ट से होते हुए किस प्रकार से एक एनजीओ सुप्रीम कोर्ट में ले जाता है और सुप्रीम कोर्ट इस पर सुनवाई करते हुए गाइडलाइन जारी करती है, और गाइडलाइन जारी होने के बाद 16 साल बाद सरकार एक हमारी पार्लियामेंट एक लॉ बनाती है और उस लॉ के अंदर किस प्रकार के प्रावधान है, ये बात मैंने आज आपको समझाने की कोशिश की है। मैंने ये प्रयास किया है कि आप तक ये बात बहुत अच्छे तरीके से पहुंचे और आपको ये बात यदि पहुंच जाती है तो मैं ये मानता हूं कि आप इन चीजों को दिल में उतारोगे, दिल दिमाग में उतारोगे, समझने की कोशिश करोगे। विद्यार्थियों, आप भी जानते हैं कि हर किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, किसी को जमी तो किसी को आसमां नहीं मिलता। मिलने को तो बहुत कुछ मिल जाता है, मगर किसी से दिल नहीं मिलता तो कोई दिल से नहीं मिलता। ये बात आप सब जानते हैं। मेरा कहने का मतलब यह है, मेहनत करिए, ईमानदारी रखिए और ऐसी कोशिश करिए, आप इस प्रकार के प्रयास करिए कि एक कॉन्सेप्ट बेस्ड पर आप पढ़ सकें कि वास्तव में मामला क्या था, कैसे चलता है, किस प्रकार से है।
किस प्रकार से सुनवाइयां होती है, क्योंकि हम एक जागरूक व्यक्ति आज के 21वीं सदी के अंदर जब हम जी रहे हैं और उस दौरान यदि हमें इन मामलों की एक सामान्य जानकारी, आप अच्छे तरीके से जानते हैं, आप कॉलेज में देख रहे हैं, है ही नहीं रिपोर्ट कमेटी। आप देखिए एक प्रिंसिपल जिस पर पचास हजार रुपए तक का जुर्माना हो सकता है, जिनको विद्यार्थियों जिसके ऊपर सेवा नियमों के तहत कार्रवाई हो सकती है, जिनको सेवा से बहिष्कृत कर दिया जा सकता है, वो प्रिंसिपल लोगों ने कमेटियां बनाई नहीं रखी। मैं कॉलेज एजुकेशन से जुड़ा हुआ आदमी हूं, कुछ नहीं उनसे बात कर लो, नींद ले रहे हैं कि आपने कमेटी नहीं बनाई, जरूरी नहीं है, हो जाएगा, देख लेंगे, एडजस्ट कर देंगे। अब कानून एडजस्ट करने वाले के लिए आपको बनाया गया है या कानून को आपको क्रियान्वित करने के लिए बनाया गया? कमेटियां बनी हुई नहीं, आप देख लेना अपने कॉलेज और इंस्टीट्यूट के अंदर जहां पर आप हैं, नहीं बनी हुई है। जबकि एक पार्लियामेंट का लॉ है, एक सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, इतना सेंसिटिव मामला है, संवेदनशील मामला है। तीन साल में कमेटी का पुनर्गठन होना चाहिए, किस प्रकार से कमेटी का एनजीओ मेंबर होना चाहिए, इंटरनल कागजों के अंदर आपने फाइल कर रखी होगी एक कॉपी, जबकि बाहर बोर्ड पर आपको एक बोर्ड बनाकर उसके ऊपर साफ साफ शब्दों में डिसीजन सहित उसके अंदर पूरा विवरण देना चाहिए कि ये ये गलतियां होगी तो आपको लैंगिक उत्पीड़न माना जाएगा, इसके सेक्सुअल हैरासमेंट माना जाएगा, और ऐसा होता है तो इस कमेटी में ये ये मेंबर है, यहां रिपोर्ट करोगे, इनके ये फोन नंबर है। कोई जांच आती है बाहर से, पता चल जाता है कल डायरेक्टर साहब आने वाले हैं, कमिश्नर साहब आने वाले हैं, तो बाजार में पेंटर बैठे हैं, जाते हैं और कमेटी का नाम लिख देते हैं, डीएम साहब कौन सा और डायरेक्टर साहब कौन सा, उस एनजीओ के मेंबर और अन्य को पूछते हैं कॉल लगा करके ये मीटिंग कितनी हुई है और कब कब हुई है, कितनी कितनी रिपोर्ट आई है, कोई नहीं पूछता। मगर देखिए, हमें एक जागरूक और एक संवेदनशील व्यक्ति बनना चाहिए, एक सेंसिटिव आदमी बनना चाहिए, छोटे-छोटे मामलों को बहुत ही समझ पैदा करने वाला आदमी बनना चाहिए। मेरी तो ये कहना है, बाकी आपकी मर्जी। मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि मस्त रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।